जय हिंद दोस्तों, आज झारखंड बजट 2023-24 को देखेंगे। यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है। आर्थिक सर्वेक्षण और बजट से सबसे अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो अगर आप झारखंड का कोई भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, चाहे JPSC, JSSC, CGL, उत्पाद, पुलिस, चाहे कोई भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ से अच्छा क्वेश्चन बनेगा। इसीलिए इसको बहुत अच्छे से देख लीजिएगा। झारखंड इकोनॉमिक सेक्टर से सबसे अच्छा क्वेश्चन जो है वो आर्थिक सर्वेक्षण और बजट से बनता है, तो इसको इग्नोर नहीं करना है। एक बार अच्छे से देखिएगा और हो सके तो डाटाबेस क्वेश्चन होता है तो एक दो बार रिपीट करके देखिएगा, तो आपको यहाँ से कुछ छूटेगा नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, झारखंड बजट 2023-24 जानने से पहले हम बजट की परिभाषा और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए, बजट का परिभाषा क्या होता है, अगर क्या कह सकते हैं कि बजट जो है वो पिछले वर्ष की जो स्थिति है उसको ध्यान में रखते हुए वर्तमान में तैयार किया गया भविष्य का प्लान होता है, इसी को हम बजट कहते हैं। मतलब कि सिंपल सा समझिए कि पिछले वर्ष की क्या स्थिति रही है उसको ध्यान में रखते हुए वर्तमान में तैयार किया जाता है, और वो किसके लिए तैयार किया जाता है, तो भविष्य के लिए तैयार किया जाता है, भविष्य की प्लान की जाती है, तो उसी को बजट कहते हैं। मतलब कि पिछले वर्ष की स्थिति को ध्यान में रखते हुए वर्तमान में तैयार किया गया आगामी या आने वाले वर्ष का प्लान को हम बजट कहते हैं। तो थोड़ा सा इसको ध्यान में रखिएगा। अब इसके बाद देखते हैं बजट। बजट जो है वो कैसा शब्द है, तो बजट जो है फ्रेंच भाषा का शब्द है। यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बजट कैसा शब्द है, तो बजट जो है वो फ्रेंच भाषा का शब्द है जो बोगेट से निकला हुआ है। ठीक है, फ्रेंच भाषा में बोगेट का मतलब होता है चमड़े का थैला। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बजट कैसा शब्द है, तो फ्रेंच भाषा का शब्द है, इसका मतलब क्या होता है बोगेट, और बोगेट का मतलब क्या होता है चमड़े का थैला। और सबसे पहले जो है बजट ये इंग्लैंड से प्रारंभ हुआ था। सबसे पहले बजट कहाँ से प्रारंभ हुआ था, तो इंग्लैंड से प्रारंभ हुआ था। देखिए, भारत में बजट जो है पद्धति का जन्मदाता बोला जाता है जेम्स विल्सन को। जेम्स विल्सन को भारत में बजट का जन्मदाता कहा जाता है। 7 अप्रैल 1860 ईस्वी को ये पहला बजट पेश किए थे, इसीलिए इसको बजट का जन्मदाता कहा जाता है जेम्स विल्सन को। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद देखेंगे बजट जो है वो वित्त मंत्री के द्वारा फरवरी माह के प्रारंभ में ये प्रस्तुत किया जाता है। देखिए, पहले फरवरी मंथ का अंतिम में प्रस्तुत किया जाता था, लेकिन 2017 में विवेक देवराय समिति बनी थी, तो विवेक देवराय समिति ने सुझाव दिया था कि जनवरी के लास्ट में प्रस्तुत किया जाए। तो ये जो बात नरेंद्र मोदी के पास गया, तो ये प्रस्ताव जो है वो कहें कि चलो कोई बात नहीं, जनवरी का आखिरी में नहीं, फरवरी का फर्स्ट वीक में हम प्रस्तुत करते हैं। तो 2017 से जो बजट है वो फरवरी महीना के फर्स्ट वीक में प्रस्तुत हुआ जाने लगा, ठीक है। उसके बाद स्वतंत्र भारत का जो पहला बजट है वो 1947 ईस्वी में प्रस्तुत किया गया था R.K. Sharmukham Shetty के द्वारा। स्वतंत्र भारत का पहला जो बजट है वो पेश किया गया था किसके द्वारा, तो 1947 में R.K. Sharmukham Shetty के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। ये पहला बजट था देश की आज़ादी के बाद। और जब देश गणतंत्र हुआ था 1950 ईस्वी में, जिस समय 26 जनवरी 1950 ईस्वी को पूरी तरीका से संविधान बन के तैयार हुआ था, जब लागू हुआ था, तो वो गणतंत्र दिवस मनाते हैं। तो देखिए 1950 ईस्वी में पहली बार गणतंत्र बजट जो है वो पहला किसने प्रस्तुत किया था, तो जॉन मथाई ने प्रस्तुत किया था। जॉन मथाई ने 1950 ईस्वी में पहला गणतंत्र बजट पेश किया था। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं 1999 के जो पहले में क्या होता था कि बजट शाम को 5 बजे पेश किया जाता था, लेकिन 1999 के बाद जो है बजट वो 11 बजे दिन को प्रस्तुत किया जाने लगा। मतलब कि जो बजट शाम में प्रस्तुत किया जाता था 1999 से पहले, वो बजट अब 11 बजे दिन को प्रस्तुत किया जाने लगा। और ये क्वेश्चन इसलिए रखे हैं क्योंकि इस क्वेश्चन से संबंधित झारखंड के व्यक्ति हैं जिन्होंने शाम का बजट जो था उसको दिन में किया था, और वो थे जसवंत सिन्हा। जसवंत सिन्हा मतलब जो अभी हाल फिलहाल में राष्ट्रपति चुना हुआ था, तो कांग्रेस के तरफ से ये राष्ट्रपति के उम्मीदवार थे, लेकिन द्रौपदी मुर्मू से हार गए। तो कुल मिलाकर जिस समय बात कर रहे हैं 1999 ईस्वी को, उस समय ये भाजपा के गद्दावर नेता थे और वित्त मंत्री थे ये, मतलब अटल बिहारी वाजपेयी के सरकार में ये जो थे वो क्या थे, तो आपका वित्त मंत्री थे। तो इन्होंने कहा था कि जो अंग्रेजों का परंपरा चलते आ रहा है कि 5 बजे बजट शाम में प्रस्तुत होगा, तो वो बजट उसके अनुसार था, अंग्रेजों के अनुसार था। लेकिन अब हम आज़ाद हैं और आज़ाद हो चुके हैं, तो अब हमको ज़रूरत नहीं कि हम अंग्रेज़ों को फॉलो करें। तो इनका कहना था कि नहीं, अब जो शाम में बजट प्रस्तुत होता है तो हमारे यहाँ के बहुत लोग सो भी जाते हैं जो बजट नहीं सुन पाते हैं, तो इसके लिए 11 बजे दिन का बजट प्रस्तुत हुआ होना चाहिए। तो इनके प्रयास से ही दिन में बजट हो गया था और ये झारखंड से संबंधित है, इसीलिए इस क्वेश्चन को हम यहाँ रखे हैं, तो थोड़ा इसको ध्यान में रखिएगा। इसके बाद हम देखते हैं आगे, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि भारतीय संविधान में जो है बजट शब्द का उल्लेख नहीं किया गया है। तो बहुत रोचक बात है कि आप बजट पढ़ रहे हैं और बजट का उल्लेख भारतीय संविधान में नहीं किया गया है। एक्चुअली में बजट के स्थान पर वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रावधान है, उल्लेख किया गया है। मतलब बजट के जगह पर वार्षिक वित्तीय विवरण का उल्लेख किया गया है, इसका मतलब होता है सिंपल सा बजट, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं, केंद्र सरकार जो बजट पेश करती है उसका उल्लेख भारतीय संविधान में किया गया है। बजट के नाम से तो नहीं किया गया है, वार्षिक वित्तीय विवरण के नाम से किया गया है। वो आर्टिकल 112 में इसका उल्लेख किया गया है। और राज्य सरकार का जो बजट मतलब वार्षिक वित्तीय विवरण का उल्लेख भारतीय संविधान में 202 में किया गया है। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, थोड़ा इसको ध्यान में रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है।
अब इसके बाद हम बहुत महत्वपूर्ण बात अब करने वाले हैं झारखंड सरकार का बजट। तो देखिए झारखंड सरकार का बजट 2023-24 जो है वो बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। इसके पहले हम जितना बताएं वो आपका महत्वपूर्ण फैक्ट था जहां से क्वेश्चन बन सकता है। अब यहां से ये बजट है 2023-24 का, तो यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा और एक नहीं कम से कम 3-4 क्वेश्चन बन सकता है। इसीलिए इस सारा डेटा को लिखते चलिएगा, पेन पेपर सब कुछ लेकर बैठिएगा, क्योंकि बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला बात आता है यहाँ पे कि जो 2023-24 का बजट है झारखंड सरकार का, उसको क्या नाम दिया गया है। तो हमिनकर बजट, हमिनकर बजट जो है ये नाम दिया गया है 2023-24 का बजट का। इसके पहले जो है 2022-23 का जो बजट था हमर अपन बजट था, हमर अपन बजट उसका नाम दिया गया था। लेकिन अबर जो है 2023-24 का बजट उसका नाम दिया गया है हमिनकर बजट। एकदम अच्छे से दिमाग में रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेगा, हमिनकर बजट ये नाम दिया गया था, ठीक है। अब देखते हैं कि जो बजट है झारखंड सरकार का 2023-24 का, वो बजट किसने पेश किया। तो यहाँ के जो वित्त मंत्री हैं रामेश्वर उरांव, सबसे बुजुर्ग हैं ये विधानसभा में और सबसे पढ़े लिखे भी हैं रामेश्वर उरांव। और सबसे युवा हैं कौन, तो बड़का गांव वाली जो विधायक है अम्बा प्रसाद, सबसे युवा हैं, ठीक है। तो ये रामेश्वर उरांव जो वित्त मंत्री हैं, इन्होंने ही सबसे पहले यहाँ पे बजट पेश किया था और इनका चौथा बजट था, ये चौथा बजट था। इसका मतलब एक और बजट ये सरकार पेश करेगी, उसके बाद फिर चुनाव हो जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये चौथा बजट इनका था, रामेश्वर उरांव, डॉक्टर रामेश्वर उरांव इनके आगे लगा रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे बात आता है कि अगर 2023-24 का बजट का देखेंगे तो कुछ क्या खास बात है, तो इसमें आगामी बजट जो है वो कुल 13 विभागों के लिए प्रस्तुत किया गया है। तो कितना विभागों के लिए किया गया है? 13 विभागों के लिए। कितना विभागों के लिए? 13 विभागों के लिए। एकदम याद कर लेना है, 13 विभागों के लिए आगामी बजट प्रस्तुत किया गया है 2023-24 को। आगे देखेंगे तो जी इस साल का जो बजट है, ये आगामी जो बजट रखा गया है वो आखिर टोटल बजट है कितना। इसमें जैसे राजस्व प्राप्ति होता है, पूंजीगत प्राप्ति होता है, सरकार की जो प्राप्तियां होता है उसको पूरा रखा जाता है कि इतना प्राप्त हुआ और इतना का बजट है, ठीक है। तो कुल जो इस बार बजट है सरकार का वो 1,16,418 करोड़, 1,16,418 करोड़ का बजट है, ये टोटल बजट है। इसी तरह सीधे अंक में पूछ देता है कभी कभी क्वेश्चन, इसीलिए आप इसको याद रखिएगा, 1,16,418 करोड़ का बजट है। लेकिन एक अच्छा बात याद रखिएगा, 2022-23 में जो है वो पहली बार झारखंड का बजट 1 लाख करोड़ को पार किया था। इसके पहले 97-98, 97-98 तक रहता था, लेकिन 2022-23 में सबसे पहले 1 लाख करोड़ को पार किया और उसके बाद जो है ये अगर देखा जाए तो ये कुछ और ज़्यादा पार कर गया, मतलब 1,16,418 करोड़ का ये बजट है। तो अगर देखेंगे तो झारखंड का आर्थिक सर्वेक्षण में हम बताए हैं कि जो झारखंड अलग हुआ तो 2001-2 से लेकर के 2021-22 तक अगर देखा जाए तो झारखंड का बजट 13 गुना बढ़ा है। लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि हर व्यक्ति पर 25,000 का कर्ज है झारखंडवासी पर। ये भी आर्थिक सर्वेक्षण में हम बताए थे कि 25,000 रुपया का कर्ज है। हालांकि बजट 13 गुना बढ़ा जरूर है, ये बजट समझ रहे हैं, हर बार बजट बढ़ते रहा है और 2000 जो है 23-24 में तो पूरा आसमान छू लिया है। अब इतना ही बजट से ना पूरा साल भर सभी को यहाँ से काम के लिए सभी मजदूरी मिलेगा, जितना विकास काम होगा इसी से सब होगा, पूरा राज्य जो है इतना पैसा से चलेगा। इसी का मतलब कुल राशि का मतलब यही हुआ, ठीक है, एक साल यही राशि चलेगा। इसी से जितना कर्मचारी हैं उनका वेतन मिलेगा, जितना विकास योजनाएं हैं, विकास कार्य योजनाएं हैं, प्लान है, सब इसी से, रोड चौराहा चौक जो राज्य सरकार खर्च करेगी सब इसी से करेगी, ठीक है। अब देखिए ये आखिर 1,16,418 करोड़ आया कहाँ से? तो राजस्व प्राप्ति जो है वो राजस्व प्राप्ति हुई 98,000 करोड़। 98,000 करोड़ जो है वो राजस्व प्राप्ति हुई। राजस्व प्राप्ति कहने का मतलब जो होता है ना कि जो हमेशा होता है, जैसे सरकार को टैक्स जो है वो हमेशा मिलेगा, सरकार को टैक्स हमेशा मिलेगा, तो उसको हम राजस्व प्राप्ति कहते हैं, ठीक है। जो कभी कभार होता है ना उसको पूंजीगत प्राप्ति कहते हैं, और जो हमेशा लगातार होता है उसको कहते हैं हम लोग राजस्व प्राप्ति। जैसे कर मिल रहा है तो हमेशा टैक्स मिलेगा, तो इसको हम राजस्व प्राप्ति में रखते हैं। और राजस्व प्राप्ति जो है हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा हुआ है, ये 98,000 करोड़ जो है वो सरकार को यहाँ से प्राप्त हुआ है। और उसके बाद पूंजीगत प्राप्ति, पूंजीगत प्राप्ति कहने का मतलब जो कभी कभार होता है, जो हमेशा नहीं होता है। जैसे किसी से लोन लिए तो क्या बार बार लोन देगा? नहीं। कभी किसी से सहायता मिल गया, जैसे केंद्र इमरजेंसी में आपको सहायता कर दी, या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कभी कभी कुछ सहायता आपको मिल गया, तो बार बार आपको नहीं मिलेगा। एक बार अगर मिल गया चलाने के लिए योजना, जैसे कि अगर विश्व बैंक का सहायता मिल गया एक बार कि आप स्वर्ण रेखा नदी घाटी चलाइए तो बार बार नहीं मिलेगा, एक बार मिल गया तो मिल गया। वर्ल्ड बैंक अगर आपको दे दिया सहायता की तेजस्वनी योजना चलाइए तो एक बार मिल गया तो मिल गया। तो इस तरह का जो स्थिति बनता है ना, ये होता है पूंजीगत प्राप्तियां, जो हमेशा नहीं होता है, कभी कभार। तो ये 18,000 करोड़ प्राप्त हुआ है, तो 18,000 करोड़ जो है वो पूंजीगत प्राप्ति है और 98,000 करोड़ जो है राजस्व प्राप्ति है। और इसको मिला करके देखेंगे तो यहीं पर 1,16,418 करोड़ ये निकलेगा। वैसे हम ये राउंड फिगर रखे हैं और वो जो है मेन वाला जो है टोटल वो पूरा रखे हैं, तो इसको ध्यान में रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेगा।
अब देखेंगे आगे, बहुत इंपॉर्टेंट होगा, राजस्व व्यय अब सरकार करेगी। जैसे प्राप्ति तो हो गया, तो प्राप्ति के बाद जो है व्यय भी तो सरकार करेगी। तो व्यय जो है, राजस्व व्यय जो है सरकार कितना करती है, तो सबसे ज़्यादा जिस तरह से प्राप्ति होता है राजस्व का, उसी तरह से राजस्व व्यय भी बहुत ज़्यादा होता है। राजस्व व्यय का माने कहने का मतलब कि वेतन देना, भत्ता देना, पेंशन लोगों को देना, ये सब राजस्व व्यय है। और ये सरकार को हमेशा करना होता है, हर महीना सैलरी देना होता है, हर महीना भत्ता देना होता है, हर महीना लोगों को पेंशन देना होता है। तो ये जो है, और आप पर पुराना वाला पेंशन को लागू कर दी है, इकोनॉमिक सर्वे में बोली है 700 करोड़ रुपया उसके लिए आवंटित की है सरकार, तो पुराना पेंशन योजना लागू कर दी है सरकार, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे राजस्व व्यय है वो अनुमानित कितना है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि राजस्व व्यय कितना अनुमानित की गई है। तो ये किया गया है 84,676 करोड़ राजस्व व्यय अनुमानित किया गया है। तो इसको ध्यान में रखेंगे, बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि पूंजीगत व्यय कितना अनुमानित किया गया है, तो पूंजीगत व्यय जो है वो अनुमानित किया गया है 31,742 करोड़, 31,742 करोड़। पूंजीगत व्यय मतलब है कि ठोस इन्वेस्टमेंट, ठोस इन्वेस्टमेंट मतलब है कि जैसे यूनिवर्सिटी बना रही है, कॉलेज बना रही है, पुल पुलिया बना रही है, तो ये हमेशा नहीं खर्च करती है सरकार, एक बार ठोस जहाँ पर इन्वेस्टमेंट लग जाता है उसको कहते हैं पूंजीगत व्यय, ठीक है। जैसे 100 किलो 150 किलोमीटर रोड बनाना है तो रोज़ रोज़ थोड़ी बनाएगी, तो उसको कहती है वो पूंजीगत व्यय, ठीक है। तो वो 31,742 करोड़ रुपया पूंजीगत व्यय करेगी ये सरकार, ऐसा अनुमान लगाया गया है अगले बजट के लिए, मतलब कि 2023-24 के लिए, ठीक है। देखा जाए तो 2023-24 के अनुसार जो बजट प्रस्तुत किया गया है उसके अनुसार 2022-23 ईस्वी में झारखंड का विकास दर जो है वो 8.2% बताया गया है। और आगे अगर देखा जाए तो 2023-24 में ये विकास दर 7.8% रहने का अनुमान है। अगर 2023-24 में जिस साल का ये बजट है इस साल अनुमान लगाया गया कि 7.8% रहेगा, लेकिन जो बीत गया 2022-23 उसमें विकास दर 8.2% रहा है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अब देखेंगे 2023-24 में जो यहाँ पे राजस्व घाटा है वो जीएसडीपी का कितना अनुमानित किया गया है, तो राजस्व घाटा जो है वो जीएसडीपी का 3.4% अनुमानित किया गया है। राजस्व घाटा 3.4 अनुमानित किया गया है। अगर ये दिमाग में नहीं रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन राजकोषीय घाटा जो जीएसडीपी का अनुमानित है 2.76%। इसको याद रखिएगा, बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। राजकोषीय घाटा पूछता है कि राजकोषीय घाटा कितना रहेगा, तो ये अनुमान किया गया है कि 2.7%, 2.76% रहने का अनुमान है GSDP का, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट का। यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा। राजस्व घाटा जो है ना, जितना बड़ा सरकार दिखाती है जन कल्याण के लिए उतना ज़्यादा खर्च करती है, ठीक है। कहने का मतलब सरकार को घाटा कैसे होता है कि सरकार जो है आपसे चावल, आपसे धान जो है वो खरीद ली 19-20 रुपये और लोगों को जन वितरण प्रणाली के तहत जो है वो 1 रुपये 2 रुपये बेचती है। तो इससे क्या होता है कि सरकार को घाटा होता है। तो ये राजकोषीय घाटा जितना ज़्यादा बढ़ता है तो ये बताया जाता है कि सरकार जो है उतना जन कल्याण में खर्च की होगी। अब की होगी कि नहीं की होगी अलग बात है, लेकिन बोलने का मतलब यही हुआ, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब आगे देखते हैं तो 2023-24 में जो प्रस्तावित अनुमानित राशि और कुछ लक्ष्य है इसको देखते हैं। जैसे सबसे पहले है कि 5 एकड़ जो से कम जो है, 5 एकड़ से जो कम क्षेत्र वाला तालाब है और मतलब उसको मशीन द्वारा उसका गाद को साफ कराया जाएगा, इसके लिए बोला गया है कि 500 करोड़ रुपया यहाँ पे निर्धारित की गई है। 500 करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा। इसमें जो है बोरिंग वोरिंग जो खराब हुआ है उसको भी ठीक करेगी। मतलब 5 एकड़ से कम में जो तालाब है उसको मशीन के द्वारा साफ करवाया जाएगा, गाद हटवाया जाएगा और जो बोरिंग खराब है उसको ठीक करवाया जाएगा। इसके लिए सरकार 500 करोड़ रुपया निर्धारित की है राशि। इसके बाद जो मिलेट है, मिलेट का मतलब समझे मोटा अनाज। मोटा अनाज में जैसे मक्का, गेहूं, फिर बाजरा, ज्वार, ये सब जो है मोटा अनाज होता है, ठीक है। तो मिलेट्स जो है इस बार 2023 को यूनाइटेड नेशन मिलेट वर्ष घोषित की है और G20 जो समिट हो रहा था उसमें देखेंगे तो सब मिलेट का भोजन बना हुआ था, खाना, बाजरा, ज्वार, ठीक है, मड़ुआ, उसके बाद मक्का, ये सब का उपयोग करके बहुत अच्छा मतलब डिश बनाया गया था खाना। G20 के जितने दिल्ली में आए थे घूमने के लिए, मतलब जितना समिट में भाग लेने के लिए आए थे उनको खिलाया गया। इसलिए मिलेट पर जोर दिया गया ना कि मोटा अनाज जो होता है वो थोड़ा सस्ता होता है। इससे क्या होता है कि जो भूखमरी की स्थिति से जो देश मर रहा है उसको एक संदेश दिया जाता है कि मोटा अनाज को भी आप खा करके और अपने जीविका को जी सकते हैं, ये भी एक भोजन ही है, बहुत अच्छा भोजन। तो भारत के ही रिक्वेस्ट से यूनाइटेड नेशन ने 2023 को मिलेट वर्ष घोषित किया, मोटा अनाज का वर्ष घोषित किया था। तो मोटे अनाज के उत्पादन को बढ़ाने के लिए झारखंड सरकार ने मिलेट मिशन प्रारंभ किया है। इसके लिए 50 करोड़ की राशि निर्धारित की है। झारखंड सरकार ने मिलेट को बढ़ावा देने के लिए, मोटे अनाज को बढ़ावा देने के लिए मिलेट मिशन प्रारंभ किया है, जिसमें 50 करोड़ की राशि निर्धारित किया है। इसके बाद जो है बीज वितरण जो सरकार करेगी उसमें FPO जो है वो बीज वितरण करेगा, तो इसके लिए प्रस्तावित राशि है 50 करोड़। तो 50 करोड़ मिलेट उत्पादन को बढ़ाने के लिए मिलेट मिशन के लिए भी और उसके बाद बीज वितरण के लिए भी 50 करोड़ प्रस्तावित है। तो इसको भी थोड़ा ध्यान में रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। उसके बाद अगर आगे देखेंगे तो मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना, मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना के तहत कहा गया है कि लाभुकों को जोड़ा जाएगा इससे, और इसके लिए सरकार जो है वो 300 करोड़ रुपया का आवंटन करेगी। मतलब 300 रुपया का अनुमानित राशि यहाँ पे रखा गया है, बजट में कहा गया है कि जो पशुधन विकास योजना के तहत यहाँ पर लाभुकों को जोड़ने के लिए सरकार 300 करोड़ रुपया का आवंटन की है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेगा। इसके बाद देखिए जो गिरिडीह है और आपका जमशेदपुर है, गिरिडीह और जमशेदपुर में नया डेयरी प्लांट लगेगा। गिरिडीह और जमशेदपुर में नया डेयरी प्लांट लगेगा और रांची में मिल्क पाउडर और मिल्क प्रोजेक्ट प्लांट ये दोनों लगेगा। तो रांची में मिल्क पाउडर और मिल्क प्रोजेक्ट प्लांट ये लगेगा रांची में, और ये पूरा जो है गिरिडीह, जमशेदपुर और रांची में ये सब पर खर्च कितना आएगा, 180 करोड़ रुपया प्रस्तावित है। 180 करोड़ रुपया प्रस्तावित है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद अगर देखेंगे तो प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए जो आवंटित राशि की गई है, क्योंकि देखिए आर्थिक सर्वे में अगर आप देखेंगे तो हम बताए हैं, आप नहीं देखोगे तो देख लीजिएगा आर्थिक सर्वे, क्योंकि आर्थिक सर्वे का बहुत सारा बात यहाँ पर हम ऐसे रेंडमली बता रहे हैं, लेकिन आपको दिमाग में आर्थिक सर्वे पहले देखेंगे तब ये बजट देखेंगे तो अच्छा रहेगा। और हम बता दिए आर्थिक सर्वे, तो हम आर्थिक सर्वे में बताए थे कि झारखंड सरकार जो है वो अभी तक मकान 87% लोगों को दे चुकी है। तो अभी भी मतलब यहाँ पर देखा जाए तो 13% को मकान नहीं मिला है, तो उसके लिए आवंटित किए है प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 3542 करोड़ रुपया, 3542 करोड़ रुपया सरकार आवंटित की है प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। तो यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। देखिए आगामी वित्तीय वर्ष में कुल 9 करोड़ मानव दिवस सृजित किया जाएगा। अब 9 करोड़ मानव दिवस सृजित करने का मतलब है कि जो मनरेगा के तहत सरकार 9 करोड़ जो है वो मानव दिवस मतलब 9 करोड़ दिन लोगों को काम देगी। अब 9 करोड़ दिन तो एक साल में होता नहीं है, तो इसका मतलब हुआ कि एक लेबर तो नहीं ना काम करेगा, एक लेबर को 100 दिन काम देगी। इस तरह से झारखंड में बहुत सारा लेबर है, खुद सभी लेबर को मिलाकर 900 करोड़ मतलब 9 करोड़ दिन सरकार जो है वो सृजित करेगी मानव दिवस, मतलब है कि काम देगी वो सबको। ये लक्षित है सरकार का आगामी वित्तीय वर्ष में।
उसके बाद अगर आगे देखेंगे तो मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के तहत अगर देखा जाए तो 2 लाख युवकों को लाभ पहुंचाने का लक्ष्य यहाँ पे रखा गया है। मतलब कि 2 लाख युवकों को लाभ पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के तहत। ये रोजगार जो है इसका मतलब सरकारी नौकरी ही नहीं हुआ, ये मतलब हो गया कि प्राइवेट सेक्टर में आपको नियुक्ति पत्र थमा देगी और बोलेगी कि ये नौकरी हो गया, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं कृषि में पेस्टिसाइड और फर्टिलाइज़र का हम बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं, तो सरकार का ये भी उद्देश्य है कि पेस्टिसाइड और फर्टिलाइज़र का उपयोग कम करना और कंपोस्ट खाद को, जैविक कृषि को बढ़ावा देना, ये सरकार का उद्देश्य है, सरकार का लक्ष्य है। तो बहुत अच्छा यहाँ पे सोच है सरकार का कि जो पेस्टिसाइड उपयोग होता है, फर्टिलाइज़र का ज़्यादा उपयोग होता है, तो इससे क्या होता है कि लोगों का जीवन का स्तर है वो कम होते जा रहा है, जीवन प्रत्याशा है वो कम होते जा रहा है, तो ये जीने का जो अवधि है वो कम होते जा रहा है। इसका मतलब है कि हम ज़्यादा रसायन पर डिपेंड करने लगे हैं, तो उसको सरकार कम करके जैविक खाद पर लाने का प्रयास कर रही है, जैविक खेती को बढ़ावा देने का प्रयास कर रही है। तो ये यहाँ पे लक्ष्य रखा गया है आगामी बजट में, मतलब 2023-24 के बजट में ये लक्ष्य रखा गया है। इसके बाद अगर हम देखेंगे आगामी वित्तीय वर्ष में मेगा लिफ्ट सिंचाई परियोजना के तहत पलामू और पटमदा दोनों में प्रस्तावित है, ठीक है। तो मेगा लिफ्ट सिंचाई परियोजना जो है वो पलामू और पटमदा में ये प्रस्तावित है अगले बजट में, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, बहुत अच्छा यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं, सरकार वर्ष 2023-24 तक सभी पंचायतों को जीरो ड्रॉप आउट पहुँचाने का लक्ष्य रखा है। जीरो ड्रॉप आउट कहने का मतलब है कि जो बच्चे स्कूल नहीं जाते हैं उसको पूरी तरीका से स्कूल तक पहुंचाना, ये सरकार का लक्ष्य है 2023-24 तक, मतलब जीरो ड्रॉप आउट कर देना, मतलब कि कोई भी बच्चा घर में नहीं रहेगा, सब स्कूल में रहेगा, चाहे उसको खिचड़ी दे करके फुसला करके लाए, चाहे कि साइकिल दे करके लाए, चाहे आंगनबाड़ी में कुछ पौष्टिक आहार के लिए कह कर लाए, लेकिन स्कूल लाएंगे, चाहे जैसे लाए, चाहे चावल दे करके लाए, चाहे कहें कि ड्रेस और बैग देंगे इसके लिए लाएं, चाहे जूता बोल करके लाए कि जूता मिलेगा, किसी भी तरीका से लाए, लेकिन लाएंगे बच्चों को। ये ड्रॉप आउट मतलब जीरो ड्रॉप आउट हर पंचायत को करने का लक्ष्य है, तो पूछ सकती है ये क्वेश्चन। अब देखेंगे प्रारंभिक शिक्षा जो है वो बांग्ला और उड़िया भाषा में यहाँ पर दिया जाएगा। तो 1 से 5 तक के कक्षाओं में यहाँ पे शिक्षा जो है वो बांग्ला और उड़िया भाषा में दिया जाएगा। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि झारखंड में बजट 2023-24 में दो अन्य कौन सी भाषाओं का बात कहा गया कि प्राथमिक शिक्षा के रूप में दिया जाएगा, तो वो बांग्ला और उड़ीसा, उड़िया भाषा है। उड़ीसा का उड़िया और पश्चिम बंगाल का बांग्ला भाषा, तो इसमें दिया जाएगा। और ये प्राथमिक शिक्षा मतलब होता है 1 से 5 के कक्षाओं तक दिया जाएगा। नेतरहाट के तर्ज पर जो नेतरहाट स्कूल है, आवासीय विद्यालय है नेतरहाट, ठीक है, 1954 ईस्वी में बना था, नेपेयर ने उसको बनाया है। तो ये नेपेयर जो बनाया था नेतरहाट को, इसी के तर्ज पर चाईबासा, दुमका और बोकारो में आवासीय विद्यालय खुलेगा। तो अच्छा पहल है, मतलब नेतरहाट जैसा विद्यालय है जहाँ पर बच्चे रहते हैं। आवासीय विद्यालय का मतलब बच्चा वहीं रहेगा, वहीं खाएगा, वहीं पिएगा, वहीं सोएगा, ठीक है, और वहीं पर रह के पढ़ेगा, तो वो आवासीय विद्यालय होता है। तो ये चाईबासा और उसके बाद दुमका और बोकारो में ये आपको देखने को मिलेगा। ये तीन जो है इस बजट में बोला गया कि यहाँ पे 3 जगह आवासीय विद्यालय खोले जाएंगे। अब अगर आगे बात करेंगे बोकारो और रांची में, बोकारो और रांची में मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी। बोकारो और रांची में मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी, ये भी प्रस्ताव है। पलामू, चाईबासा, दुमका में मनोचिकित्सा केंद्र की स्थापना की जाएगी। पलामू, चाईबासा, दुमका में मनोचिकित्सा केंद्र की स्थापना की जाएगी। मनोचिकित्सा केंद्र की स्थापना रांची में है किया हुआ। अरे समझिए ना, इसको पागल खाना है ये, जहाँ पर वैसे लोगों को रखा जाता है जो मानसिक रूप से पूरी तरीक़ा से वो अस्वस्थ होते हैं, एकदम शुद्ध हिंदी बोले तो मतलब स्वस्थ नहीं होते हैं। मतलब कि अगर पागल खाना में जाइएगा ना तो थोड़ा हिसाब से जाना होता है, नहीं तो पता चलेगा कि आप अगर मानसिक रूप से ठीक हैं तो वो कोई पगलन डंडा लेकर आया तो मुड़िया में ठोक देगा, तो कोई कहीं मतलब जैसे कांके का जो है मनोचिकित्सा केंद्र 1918 में बना है, तो ये जो है रांची में है और पूरा भारत का दूसरा सबसे बड़ा पागलखाना है। आगरा में सबसे बड़ा है, उसके बाद रांची में है, ठीक है। तो जाइए इस जगह पर थोड़ा आगे पीछे देखते रहिए, नहीं तो पता चलेगा कि पिछला व्यक्ति आया और वो पागल था, वो आटा से एक आटा मुड़िए मार दिया, तो वो तो पागल था, अब आपको भी पागल बना देगा। तो इसलिए जो है ये सब जो है मतलब इस सब से दूर रहिए, ये सब हॉस्पिटल से भी दूर रहिए, बहुत दिक्कत हो जाता है यहाँ। तो पलामू, चाईबासा और दुमका में मनोचिकित्सा केंद्र की स्थापना किया जाएगा। उसके बाद अगर देखेंगे तो पर्यटन के क्षेत्र में जो प्रस्ताव किया गया है राशि वो 350 करोड़। पर्यटन के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है। हेमंत सोरेन बहुत सारा देख रहे हैं कि कुछ कुछ अपना पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए होटल, हॉस्पिटल, खाने के लिए रेस्टोरेंट, ये सब का पर्यटन स्थल पर देखते हैं तो व्यवस्था कर रहे हैं, ऐसा देखने को मिलता है। तो ये जो है ना पर्यटन के क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए सरकार 350 करोड़ रुपया की राशि खर्च कर रही है, ठीक है। ये बजट में बोली है 2023-24 में। जितना बात बोल रहे हैं 2023-24 का है, ये भी याद रखिएगा।
उसके बाद आगे देखते हैं कॉमर्शियल पायलट प्रशिक्षण। कॉमर्शियल पायलट प्रशिक्षण जो है वो 30 प्रशिक्षकों को दिया जाएगा और ये दुमका में दिया जाएगा। दुमका में पायलट प्रशिक्षण केंद्र भी खुला है, ठीक है, और वहीं पर कॉमर्शियल पायलट प्रशिक्षण दिया जाएगा 30 लोगों को यहाँ पे। तो ये मतलब टारगेट रखा गया है 2023-24 में। इसके बाद आगे देखते हैं शहरी जो जलापूर्ति योजना है, शहरी जलापूर्ति योजना के तहत लोहरदगा, गुमला और एक कपाली, तो कपाली, गुमला और लोहरदगा ये जो है ना, इसको झारखंड म्युनिसिपल डेवलपमेंट जो है वो प्रोजेक्ट के अंतर्गत वर्ल्ड जो बैंक है, वर्ल्ड बैंक इसको सहायता देगी, ठीक है। तो लोहरदगा, गुमला और कपाली जो है उसको वर्ल्ड बैंक सहायता देगी, मतलब झारखंड म्युनिसिपल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के अंतर्गत काम करने के लिए, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा, बहुत अच्छा यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद है MSME। MSME को बढ़ावा देने के लिए जो है सरकार 474.5 करोड़ रुपया का राशि प्रस्तावित की है। माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज जो है स्मॉल सेक्टर में जो वर्क करने के लिए ज़्यादातर लोगों को यहाँ पे जो रोज़गार भी मिल जाता है। तो सरकार का उद्देश्य है कि MSME को बढ़ावा दिया जाए, इसके लिए 474.5 करोड़ रुपया सरकार इसमें निर्धारित की है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, यहाँ से भी अच्छा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद आगे देखेंगे तो खेलों को बढ़ावा देने के लिए सरकार क्या की है, तो खेलों को बढ़ावा देने के लिए सरकार जो है grass root training centre, grass root training centre और एक है सिंधु कानू जो है सिंधु कानू युवा क्लब स्थापित की है। खेलों को बढ़ावा देने के लिए सरकार ग्रास रूट ट्रेनिंग सेंटर और एक है सिंधु कानू युवा क्लब स्थापित की है, जिससे कि लोग खेल खेले और उसके बाद सरकार को ज़्यादा रोजगार के लिए और नौकरी के लिए न टॉर्चर करे और सब खेल खेल में पूरा झारखंड का नाम रोशन करे। सरकार का ये एक सोच है। लेकिन खेल में कितना जाता है, मेरे यहाँ का सबसे ज़्यादा हॉकी और फुटबॉल से ही लोग जाता है, क्रिकेट से भी अच्छा खासा अब जाने लगा है। महेंद्र सिंह धोनी के बाद वरुण एरॉन और सौरभ तिवारी जैसे बहुत ऐसे खिलाड़ी हुए हैं जो इस क्षेत्र को रिप्रेजेंट किए हैं और अब धीरे धीरे और कर रहे हैं, ठीक है। महिला में कौन मतलब की है रिप्रेजेंट हमको बताइएगा खेल में, क्रिकेट के क्षेत्र में, वो हजारीबाग से हैं, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं आय और कुछ व्यय, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। आय व्यय जो है वो यहाँ से देखने को मिलेगा। जैसे राज्य का जो है सर्वाधिक आय राज्य सरकार को आया कहाँ से, तो सर्वाधिक आय जो है राज्य सरकार को केंद्र के करों में से हिस्सा से मिला है। केंद्र का जो कर होता है उसके हिस्से में राज्य का जो मिला है वो 29.2%। जितना भी आय प्राप्त हुआ है, जितना भी आप बजट देख रहे हैं उसमें 29.02% जो है वो केंद्रीय करों में से हिस्सा से प्राप्त हुआ है राज्य सरकार को। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। उसके बाद जो है वो राज्य जो है वो स्वयं कर जो का हिस्सा होता है, जो इसका अपना कर होता है, जैसे इंटरटेनमेंट टैक्स होता है और वो मतलब जो बाजार उजार चुंगी उंगी ले लेती है तो वो सब होता है, तो वो है 26.5%, 26.5% इसका स्वयं कर का होता है, मतलब अपना कर का हिस्सा इसका है। उसके बाद देखिएगा तो ये तो प्राप्ति हुआ। अब इसके बाद खर्च कहाँ करेगी, ये आय था अभी तक, इसके बाद आय के बाद खर्च कहाँ करेगी, तो सबसे ज़्यादा जो है बहुत अच्छा इनिशिएटिव है यहाँ पे सरकार का कि शिक्षा पर सबसे ज़्यादा सरकार खर्च कर रही है 12.8%, 12.8%, इसको 13% भी बोल सकते हैं। सबसे बड़ा हिस्सा सरकार जो खर्च कर रही है, ये प्रस्ताव सरकार रखी है 12.80%, मतलब 8% जो है वो सरकार शिक्षा पर खर्च करेगी। और ग्रामीण विकास और पंचायती राज विभाग में कुल जो है बजट का 12.39%, 12.39% जो है वो प्रस्तावित है। मतलब ग्रामीण विकास और पंचायती राज को विकास करने के लिए दूसरा नंबर में सबसे ज़्यादा खर्च करेगी और पहला में शिक्षा में सबसे ज़्यादा खर्च करेगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछेगा, एकदम लिख लीजिएगा, गांठ बांध लीजिएगा इसको। अब वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग का एक लाइक हम लोग का बहुत ऊर्जा देता है। रात भर हम लोग पढ़ा सकते हैं अगर इस तरह का अगर प्यार और सपोर्ट मिलेगा, थोड़ा लाइक मिलेगा तो हम रात रात भर हम लोग पढ़ा सकते हैं, इसमें दिक्कत नहीं है। लेकिन आप लोग का सपोर्ट और सहयोग नहीं मिलता है ना, तो अंदर से टूटा हुआ टाइप का लगता है, लगता है कि कोई दूसरा काम कर लें वो ठीक है, लेकिन पढ़ाना सही नहीं है, ऐसा कभी कभी लगने लगता है। आप लोग का प्यार सपोर्ट नहीं मिलता है। तो जैसे देखिए बहुत अच्छा मेरा सब कुछ चल रहा था, लेकिन पता नहीं एकाएक सब कुछ इसमें अभी कम हो गया। आप लोग का पता नहीं सपोर्ट और प्यार सब गायब हो गया क्या। थोड़ा सा प्यार दीजिए, सपोर्ट दीजिए, एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा, अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा वो रेड वाला बटन प्रेस करके, ठीक है। तो आगे देखते हैं, इसके बाद जो है वो स्वास्थ्य क्षेत्र में, तो पहला शिक्षा के क्षेत्र में हो गया, फिर उसके बाद ग्रामीण विकास पंचायती राज विभाग पर खर्च हो गया, उसके बाद स्वास्थ्य और जो विभाग है स्वास्थ्य विभाग उस पर 9.8% खर्च करने की बात बोला गया, 9.8% स्वास्थ्य विभाग पर होगा, ठीक है। उसके बाद ऊर्जा क्षेत्र में जो खर्च करने की बात की है 6.67%, और ये ऊर्जा के क्षेत्र में जो सरकार खर्च करेगी ना, रिन्यूएबल एनर्जी, मतलब कि जिसको बार बार यूज कर सकते हैं, जैसे हाइडल पावर प्रोजेक्ट पर ये लगाएगी, क्योंकि पन बिजली हमारे यहाँ होता है जब पानी गिरता है तो, क्योंकि मेरे पास जलप्रपात बहुत है। और उसके बाद जो है सनलाइट से मतलब ऊर्जा जो मिलता है उससे सरकार कोशिश करेगी, तो इसके लिए ये ज़्यादातर यहाँ पर रखा गया ऊर्जा के क्षेत्र में 6.67% सरकार खर्च करेगी। इसके बाद अगर आगे देखा जाए तो पहले वाला जो अभी हम बताए थे कि सरकार जो है, राज्य सरकार यहाँ की क्या की है कि ओल्ड जो पेंशन स्कीम है, ओल्ड पेंशन स्कीम है वो इसको लागू कर दी है, ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू की है और यहाँ पर 700 करोड़ रुपया इसके लिए आवंटित की है, 700 करोड़ रुपया आवंटित की है ओल्ड पेंशन स्कीम के लिए, ठीक है, OPS के लिए, ठीक है। उसके बाद गोधन न्याय योजना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है 2023-24 के लिए गोधन न्याय योजना। इसके तहत सरकार क्या करेगी ना कि किसान जो है उससे 2 रुपये करके पर केजी गोबर खरीदेगी, उसके बाद कंपोस्ट तैयार करके उसको खाद बना करके उसी किसान को 8 रुपये यहाँ पे बेचेगी। यही हुआ जो चिप्स कंपनियाँ होता है ना, जो लेस उस ये सब होता है, किसान से आलू खरीदती है 5 रुपये केजी और वो लेस जो बनता है ना वो कम से कम हमको लगता है कि 800-1000 रुपये केजी पड़ जाएगा, क्योंकि एक जो आलू होता है उससे 5-5 रुपया वाला कम से कम वो देखेंगे तो 5-10 तो 800-1000 रुपया नहीं होगा, लेकिन 200 रुपया अब जरूरी हो जाता होगा, 200 रुपया 300 रुपया, ठीक है, 200 रुपया, क्योंकि एक आलू से ना वो 1 किलो में एक आलू जो होगा उससे कम से कम 3 पैकेट बना देगी वो लेस और उस तरह बेचती है। मतलब 1 किलो आलू जो है ना वो उससे कंपनी 300 रुपया तक कमा रही है। तो यहाँ पर सरकार कमाएगी नहीं, लेकिन एक बात हम बताएं कि मतलब 2 रुपये यहाँ पर सरकार खरीदेगी गोबर और उसके बाद जो है 8 रुपये करके उसको बेचेगी। ये भी एक योजना है कंपोस्ट बनाकर। इसके बाद है प्लास रिटेल आउटलेट। ये प्लास रिटेल आउटलेट क्या है? इसमें जो सखी मंडल है उसके द्वारा जो निर्मित उत्पाद है उसका ये ब्रांड है, इसी ब्रांड से इंटरनेशनल नेशनल मार्केट में इसको बेचा जाएगा, यहाँ के जो उत्पाद होगा उसको। तो झारखंड का जो भी उत्पाद होगा जो सखी मंडल तैयार करेगी वो प्लास रिटेल आउटलेट के नाम से, आउटलेट के नाम से ये बिकेगा और ये इंटरनेशनल नेशनल ब्रांड बनेगा इसी नाम से। और प्लास इसलिए रखा गया क्योंकि प्लास जो है वो मतलब हमारा राजकीय पुष्प है प्लास, और इसको जंगल की आग भी कहा जाता है प्लास को। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो ये थोड़ा दिमाग में आप रखिएगा अच्छे से, यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा। इसके बाद आगे है महिला एवं किशोरी कल्याण योजना। महिला एवं किशोरी कल्याण योजना का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि जो विधवा हैं उसका पुनर्विवाह हो, इसके लिए प्रोत्साहन दिया जाता है, प्रोत्साहित किया जाता है यहाँ पे विधवा पुनर्विवाह के लिए। उसके बाद जो है महिला के स्वास्थ्य को ध्यान में रखने के लिए निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध कराया जाता है महिलाओं को। इसके बाद है प्रसव पूर्व गर्भवती महिलाओं को पौष्टिक आहार उपलब्ध कराना। तो आप अगर अच्छे से देखेंगे तो आंगनबाड़ी से बहुत सारा हेल्प मिलता है, बहुत सारा पौष्टिक आहार 9 महीना तक महिलाओं को मिलता है। और अभी तक सरकार शायद एक प्लान भी की थी 1000 रुपया हम महिलाओं को देंगे, ये आप लोग बताइएगा कमेंट करके।
कि ऐसा प्रस्ताव है क्या। अब उसके बाद जो है वो राज्य के सभी जो आंगनबाड़ी में जो सेविकाएं हैं उसमें अगर देखा जाए तो 500 रुपया जो है सालाना बीमा के प्रस्ताव पर खर्च करेगी सरकार। तो ये मतलब आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए है। पता नहीं आंगनबाड़ी सेविकाओं को कोरोना हो जाएगा का जो सरकार कही कि हम 500 रुपया सालाना बीमा कवर करेंगे कि मर उर गई अगर किसी तरह से तो उसके बाद जो है वो हम पर बर्डन न पड़े, बीमा एजेंसी उसको पैसा दे दे 4-5 लाख रुपया, उसके बाद मज़े में रहे, वो का रहेगी वो तो निपट जाएगी, ठीक है। तो ये प्रस्ताव है सरकार का। अब कोरोना पीरियड में अगर देता है स्वास्थ्य कर्मियों को दिया तो ठीक है, इकरिन की कौन सी ज़रूरत है। ये सब बच्चा उच्चा खिलाता है, वो सिलटवा में जो लिख रहता है साइड में लगाया हुआ गोल गोल करके झुंझुना, उसी को खिलाते रहता है पिलाते रहता है ये सब, और कुछ करता नहीं है। ओकरो में कोरोना हो जाएगा ये सबको, लेकिन सरकार 500 रुपया जो है सालाना ही सबको बीमा देने की बात कही है। उसके बाद अगर आगे देखेंगे तो ब्लॉकचेन जो इंफ्रास्ट्रक्चर के माध्यम से यहाँ पे ई गवर्नेंस को पारदर्शी बनाने की बात कहा गया है, विश्वसनीयता बनाने की बात कही गई है, अत्याधुनिक सुरक्षा के युक्त बनाने की बात कही गई है। मतलब ब्लॉकचेन जो इंफ्रास्ट्रक्चर के माध्यम से ई गवर्नेंस को, मतलब ई गवर्नमेंट का मतलब है कि गवर्नमेंट अपने जगह पर रहेगी और हम लोग तक पहुंच जाएगी, और मतलब आसानी से उसको पारदर्शी बनाना, विश्वसनीयता बनाना और उसमें सुरक्षित भी बनाने की बात यहाँ पे की है। इसके लिए अगर देखा जाए तो एक पहल चालू किया गया, एक पहल ये चलाया गया है। देखिए एक पहल जो चलाया गया है ये प्रारंभ किया गया है। इसके तहत क्या किया जाएगा कि सरकार जो है और पदाधिकारी जो हैं, अधिकारी जो हैं, वो जनता से सीधे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़ सकते हैं और अपनी बात जो है वो रख सकते हैं। जैसे जनता को सीधे सरकार से कुछ बोलना है तो सरकार सीधे मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मुख्यमंत्री साहब हेमंत चचा मिल जाएंगे कि का होलो बताओ चचा, हमरे यहाँ गोबरवा कब खरीदेंगे 2 रुपये, 8 रुपये कंपोस्ट खदवा कब मिलतो। तो <laughs> कुल मिलाकर फिर हेमंत सोरेन उधर से बोलेंगे सब हो जतो, टेंशन ला ला, बस अभी घोषणा हो गलो 2023-24 में, आवे वाला समैया में देखबो, ठीक है। <laughs> तो इस तरह से बात हो जाएगा। एक आप पदाधिकारी से भी बात कर सकते हैं, ठीक है। पदाधिकारी को बोल सकते हैं कि हमारे घरवा के पास में एक नाला बन रहा है, 4-5 साल से बन रहा है, वो पूरे ना होलो तो ओकर का होतो, ओकर हाल चाल, बगल अगल आदमी से बीमार पड़ते पड़ते आदमी सब मरल जा रहा है। तो फिर अधिकारी लोग बोलेगा, आश्वासन देगा कि नलवा अगर ना बनतो तो नलवे में डूब के मर जाता, कोई काम का ना। <laughs> तो कहने का मतलब इस तरह का स्थिति है। तो ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बात कर सकते हैं अधिकारियों से, और ये एक पहल के तहत चालू किया गया है। एक इसका सारथी योजना है, मतलब यहाँ बात नहीं हम करेंगे क्योंकि बजट का बात नहीं है, लेकिन एक सारथी योजना है जिसमें खेल को बढ़ावा देने की बात कहा गया है।
और एक झारखंड सरकार का प्रोजेक्ट रेल है, इसी तरह का पहल है प्रोजेक्ट रेल। वो रेल से संबंधित नहीं है, वो शिक्षा में शिक्षा को बढ़ावा देने से, मतलब शिक्षा में जो गुणवत्ता सुधार से संबंधित है, उसको उत्तम क्वालिटी का बनाना, उससे संबंधित है प्रोजेक्ट रेल। तो ये झारखंड सरकार का ही है, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। अधिकारी लोग से यहाँ बात कर सकते हैं, पदाधिकारी सरकार से आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आम जनता हम लोग सब बात कर सकते हैं और अपनी समस्या रख सकते हैं एक पहल के तहत। इसके बाद आगे देखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण होगा झुमरी तिलैया जो शहरी जलापूर्ति योजना है, और उसके बाद मेदिनी नगर शहरी जलापूर्ति योजना है, और रांची जो है इंटेक का निर्माण जो है वो जो किया जा रहा है वो ADB करेगी। तो झुमरी तिलैया जो शहर जलापूर्ति करने वाला जो परियोजना है, योजना है, उसके बाद मेदिनी नगर शहरी जलापूर्ति योजना है, और रांची इंटेक का निर्माण जो है वो ADB करेगी, एशियन डेवलपमेंट बैंक के सहायता से किया जाएगा। तो ये सीधे क्वेश्चन पूछेगा कि किसके सहायता से करेगी। तो एक बात हम बता देते हैं, झारखंड में ज़्यादातर योजनाएं जो है वर्ल्ड बैंक की सहायता से या एशियन डेवलपमेंट बैंक की सहायता से चलेगा। जैसे तेजस्विनी योजना वर्ल्ड बैंक की सहायता से है, उसके बाद आपका स्वर्ण रेखा नदी घाटी परियोजना वर्ल्ड बैंक की सहायता से है। उसी तरह से ये जो झुमरी तिलैया, मेदिनीनगर और रांची इंटैक का जो है निर्माण किया जाएगा ADBI के सहायता से, ADB के सहायता से, एशियन डेवलपमेंट बैंक, ठीक है। तो ये बढ़िया से याद रखेंगे, फिलीपींस मनीला में इसका मुख्यालय है। इसके बाद जो है मुख्यमंत्री सारथी योजना, मुख्यमंत्री जो सारथी योजना के तहत जो है यहाँ पर 1.4 लाख युवकों को यहाँ पे प्रशिक्षण दिया जाएगा, ठीक है। 1.4 लाख मतलब वही रखिए कि 1,40,000 युवकों को यहाँ पे प्रशिक्षण दिया जाएगा रोजगार के लिए, ठीक है। और रोजगार अगर नहीं दिया गया तो 1,000 रुपया प्रति माह के हिसाब से पेंशन दिया जाएगा, ठीक है। रोजगार भत्ता बोलिए, पेंशन नहीं बोलिए, रिटायर बेचारा नहीं किया है, ठीक है। तो 1,000 रुपया यहाँ पे पेंशन, मतलब फिर पेंशन बोल रहे हैं, 1,000 रुपया उसको दिया जाएगा क्या, भत्ता, बेरोजगारी भत्ता। और महिला हो और दिव्यांग हो तो उसको 1,500 दिया जाएगा। पहली बार यहाँ देखने को मिला है कि महिला को है 1,500 और पुरुष को 1,000। दिव्यांग को चलो 1,500 दे रहे हैं तो ठीक है, लेकिन <laughs> महिला को 1,500 और पुरुष को 1,000, ये उल्टा हो गया। नहीं तो ज़्यादातर काम देखा जाता है तो महिला लोग को होती है ना, उसको कम दिया जाता है, आप पुरुषों को ज़्यादा, सरकारी में नहीं प्राइवेट में ऐसा होता है, ठीक है।
क्योंकि ऐसा माना जाता है कि महिला लोग पुरुष से कम काम करती है, काहे कि वो सब अपना जुल्फ उल्फ एकदम संवारने में लगी रहती है, कहीं नेकलेस नेक बैंड सही ठीक ठाक करने में लगी रहती है, तो हो सकता है कि कहीं काम थोड़ा कम उम करे, ठीक है। बार बार 10 बार आईना अपना झोला से निकालेगी, उसके बाद मुंह देखेगी कि ठीक ठाक है कि मतलब उतर गया मेकअप, ये सब देखते रहती है बराबर, ठीक है। तो इसके लिए सरकार को मतलब प्राइवेट सेक्टर में लोग कहता है कि नहीं महिला लोग थोड़ा कम काम करती। 15 मिनट अगर उस सबको बीच में छुट्टी मिला तो उसके बाद जो है वो आएगी एकदम पूरा रद्द करने वाला बंद करके, ऐसा कभी डर ना जाए, ठीक है। तो ये सब चीज़ है मतलब देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद सस्ती दर पर जो है एयर एम्बुलेंस प्रारंभ किया है। एयर एम्बुलेंस का प्रस्ताव यहाँ पर है और ये अच्छा पहल है। जैसे कि अगर दूर तक ले जाना है, कर्नाटक उर्नाटक ले जाना है, 10 लाख रुपया तक सरकार बोली है कि अगर गंभीर बीमारी है तो खर्च करेंगे। यहाँ नहीं लिखी है, ये करंट अफेयर बता रहे हैं। सरकार 10 लाख रुपया तक बोली है कि हम अगर गंभीर बीमारी से कोई ग्रसित है तो उसको पर 10 लाख रुपया खर्च करेंगे। तो ये एयर एम्बुलेंस उसी में आपको जल्दी मिल जाएगा। अब अगर बुखार लगा हुआ है, मतलब मलेरिया हो गया, तो तुरंत एयर एम्बुलेंस से थोड़ी लिफ्ट कर दिया जाएगा आपको कर्नाटक। अरे वो इधर सदर अस्पताल में निपट जाएगा, लोग देख लेगा। वो आपको हार्ट उड का सर्जरी, कैंसर उंसर का क्रिटिकल कंडीशन 5th stage तक पहुंच गया, तो उस तरह का स्थिति में सरकार वहां तक पहुंचाएगी, ठीक है। तो एयर एम्बुलेंस की सुविधा दी है, बहुत अच्छा बात है सरकार का, thank you इसके लिए कि इस तरह की व्यवस्था बोल रही है। हमको यही नहीं समझ में आता है, 206 एम्बुलेंस सरकार दी ज़मीन पर चलने वाला, जो बस टाइप की है, उसमें एक साथ में बहुत सारा <laughs> मतलब लोगों को उसमें डाल के ले जाया जा सकता है, गंभीर रूप से घायल है या किसी तरह का, वो हमको समझ आया। एयर एम्बुलेंस भी हमको समझ आ गया कि चलो हवा से जल्दी से पहुंचा देंगे। अब ये गो यहाँ पर जो है वो जल वाला एम्बुलेंस भी दी है सरकार, जल एम्बुलेंस भी है जो स्थल में चलने वाला था ये वायु में, और उसके बाद जल में भी चलने वाला एम्बुलेंस है, जल एम्बुलेंस भी है इसके पास। अब ये जल एम्बुलेंस कहाँ चलेगा पता नहीं, पठरिया क्षेत्र में कहाँ चलेगा जल। स्वर्ण रेखा नदिया में अगर जल एम्बुलेंस चलाएंगे तो ढरक जाएगा नीचवा में, आप पता चलेगा उसमें कितना आदमी बेचारा निपट जाएगा, एक तो वो अपने बीमार था। तो जल एम्बुलेंस भी सरकार दी है, जबकि यहाँ पर झारखंड में कोई भी नदियाँ जो है जो नाव चलाने लायक नहीं है, एगो है मयूराक्षी, ओकर बाद सब टेढ़ टूढ़ गिरता है, सब ऊपर से गिरता है नीचे ज़मीन पर, तो एयर एम्बुलेंस कैसे चलेगा पता नहीं। सरकार अपने दिमाग से ये लगाई है कि एयर मतलब ये जल एम्बुलेंस भी दी है, लेकिन एयर एम्बुलेंस याद रखिएगा ये झारखंड सरकार का एक अच्छा पहल है और स्थल वाला ठीक भी है, ठीक है, क्योंकि वो जल्दी से फ़ोन कीजिएगा तो आपका गांव पूरा उड़ले पहुंच जाता है।
उसके बाद जो है यहाँ पे 100 यूनिट तक अगर आप बिजली जलाते हैं तो बिजली बिल माफ़ है, ये भी सरकार का बहुत अच्छा पहल है। अगर 100 यूनिट तक बिजली जलाते हैं तो वहाँ तक माफ़ है, लेकिन भाई साहब 101 यूनिट जलाते हैं तो उसमें पूरा 101 यूनिट का लगेगा। ये नहीं कि 100 यूनिट माफ़ है और 1 यूनिट का चार्ज लगेगा, ऐसा नहीं है। पूरा जो है ना वो 100 यूनिट का पूरा चार्ज लगेगा, 101 यूनिट का पूरा। इसीलिए अगर बिजली खपत करना है तो 100 यूनिट से कम कीजिए, इससे क्या होगा कि बिजली एकदम पूरी तरीका से माफ़ हो जाएगा इसमें, ठीक है। और 102 103 यूनिट किए तो पूरा का पूरा देना पड़ेगा, ये नहीं कि 100 को माफ़ करके जो बचा सो देंगे, नहीं, पूरा देना पड़ेगा। उसके बाद चांडिल में जो है वो लगने वाला जो प्लांट है, यहाँ पे पावर प्लांट लगेगा चांडिल में, ठीक है। चांडिल में लगेगा आपका पावर प्लांट, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और आगे एक बहुत इंपॉर्टेंट लास्ट है कि जो दूध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए सरकार जो है वो प्रोत्साहन राशि पहले 2 रुपया देती थी, अब उसको बढ़ाकर 3 रुपया कर दी है। इसका मतलब है कि 1 रुपया जो है सरकार अब बढ़ा दी है। जो वो आपका राशि था, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि जो प्रोत्साहन राशि पहले 2 रुपया देती थी और 3 रुपया देने लगी, क्योंकि यहाँ पर ना 182 ग्राम मात्र दूध का उत्पादन प्रति व्यक्ति होता है। ये आर्थिक सर्वेक्षण में हम देखें तो आप सोच सकते हैं उतना कम दूध में क्या होगा। वो तो खैर 182 ग्राम जो है वो तो ठीक है, हमरा वो नहीं मिलता है। सो तो वो चीज़ बात होता है यहाँ पे कि 2 रुपया से 3 रुपया कर दी है, जिससे कि दूध उत्पादन में यहाँ पे बढ़ोतरी किया जाए झारखंड के क्षेत्र में। दूध उत्पादन में पूरा विश्व में भारत नंबर 1 पर है। अब पहले जो है बहुत दिनों तक लगातार बहुत सालों तक उत्तर प्रदेश नंबर 1 पर रहा था, लेकिन इस बार से राजस्थान नंबर 1 पर है। तो दूध उत्पादन में पूरा देश में नंबर 1 कौन है? राजस्थान। और अगर देश देखेंगे तो भारत सबसे नंबर 1 है और हमारा राज्य भी कोशिश कर रहा है कि नंबर 1 कैटेगरी में आए, इसके लिए जो है प्रोत्साहन राशि बढ़ाया है। तो बोलेगा कि कितना रुपया प्रोत्साहन राशि बढ़ा दिया, तो 1 रुपया, और कितना पहले था तो 2 रुपया, अभी कितना कर दी 3 रुपया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। तो बजट से संबंधित जितना महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता था हम यहाँ पे सब रखने का प्रयास किए। 1-2 बार आप रिपीट करके देख लीजिएगा, क्योंकि बजट और आर्थिक सर्वेक्षण जो है बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक होता है किसी भी एग्जाम के लिए। तो एक बार अच्छे से देखिएगा, एक बार लिख लीजिएगा, नहीं होता है तो 1-2 बार रिपीट कर लीजिएगा, एग्जाम से पहले भी एक बार देख लीजिएगा, जिससे कि आपका 4-5 नंबर जो है वो कहीं जाए नहीं। तो वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, थोड़ा भाई को सपोर्ट कीजिए। आप लोग अगर प्यार और सपोर्ट देते हैं तो हम अच्छा से मजबूती से काम कर पाएंगे, नहीं तो कभी-कभी हम डीमोटिवेट हो जाते हैं अगर आप लोग का प्यार सपोर्ट नहीं मिलता है तो। थोड़ा ज़रूरतमंद लोगों तक इसको शेयर कीजिए, अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो रेड बटन प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद दोस्तों, आज झारखंड का आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 को देखेंगे। यहाँ से बहुत अधिक क्वेश्चन पूछा जाता है। इकोनॉमिक्स में आर्थिक सर्वेक्षण और बजट से सर्वाधिक क्वेश्चन पूछा जाता है। आप JPSC दे, JSSC CGL दे, चाहे उत्पाद पुलिस दे, चाहे झारखंड का कोई भी एग्जाम देंगे तो झारखंड का आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट से क्वेश्चन पूछा जाएगा और बजट से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहले हम आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट करवाएंगे, उसके बाद हम बजट करवाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट क्या होता है। आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट को अगर साधारण भाषा में बोले तो पिछले साल जो अर्थव्यवस्था में क्या स्थिति बनी है उसी को कहते हैं। ठीक है, ये जो है चालू वर्ष में लाया जाता है और हमेशा बजट के एक दिन पहले इसको प्रस्तुत किया जाता है और इसी के आधार पर बजट फिर तय की जाती है अगले वर्षों के लिए। कहने का मतलब जो करंट ईयर में इसको लाया जाता है और उसी के आधार पर अगले साल का बजट का निर्धारण किया जाता है। मतलब कि पिछले साल जो बजट तय की गई थी उसके आधार पर किस तरह का कार्य किया गया है और फिर आगे के लिए किस तरह से की जाएगी, तो ये आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट बहुत सारा कुछ इसके बारे में बताती है। तो कुल मिलाकर पिछले साल जो अर्थव्यवस्था में क्या स्थिति रही उसका पूरा आकलन जो होता है वो आर्थिक सर्वेक्षण यहाँ पे कहलाता है और इसी को ध्यान में रखकर आगे का फिर बजट तय की जाती है। तो कुल मिलाकर बजट से एक दिन पहले इसको प्रस्तुत किया जाता है। इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर साधारण रूप से देखें तो आर्थिक सर्वे और बजट में क्या अंतर होता है, तो आर्थिक सर्वे जो होता है वो पिछले वर्ष में क्या स्थिति रही है उसको बताता है और बजट आगे आने वाला जो वर्ष होगा, आगे आने वाला जो समय होगा उसमें किन किन मदों पर कितना खर्च की जाएगी, प्लान कैसा रहेगा विकास के लिए, योजनाओं के लिए, तो उसका काम जो होता है, उसका निर्धारण जो होता है वो बजट में होता है। तो आगे के लिए जो प्लान की जाती है उसको हम बजट कहते हैं और पिछला काम कैसा हुआ है उसके बारे में जो आकलन होता है उसको आर्थिक सर्वे कहते हैं, आर्थिक सर्वेक्षण कहा जाता है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। अब यहाँ पे देखते हैं आर्थिक सर्वेक्षण जो होता है वो वित्त सलाहकार के मार्गदर्शन में तैयार किया जाता है और वित्त मंत्री जो है उसको अनुमोदन और उसको प्रस्तुत करने का काम करते हैं। अगर झारखंड में देखेंगे तो वित्त मंत्री जो है रामेश्वर उरांव हैं, ये जो है प्रस्तुत करेंगे। तो यहाँ तक थोड़ा सा ध्यान में रखने वाली बात है। पहली बार जो है आर्थिक सर्वेक्षण जो है वो पेश किया गया था 1950-51 में, आज़ादी के बाद ये प्रस्तुत किया गया था 1950-51 ईस्वी में। लेकिन 1964 ईस्वी तक ये साथ साथ प्रस्तुत किया जाता था बजट के, जैसे बजट और आर्थिक सर्वेक्षण एक साथ प्रस्तुत किया जाता था 1964 तक। लेकिन 1964 के बाद अगर देखें तो ये अलग अलग प्रस्तावित किया जाने लगा, मतलब बजट से एक दिन पहले आर्थिक सर्वेक्षण आने लगा। तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। तो कुछ ये बेसिक बातें हुई जो थोड़ा सा दिमाग में रखना है।
अब यहाँ से देखते हैं झारखंड का आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। यहाँ थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। इसके पहले हम थोड़ा सा इतिहास, आर्थिक सर्वेक्षण क्या होता है, सबसे पहले कब ये आया था, ये सब हम देखें। लेकिन उसके बाद अब यहाँ से हम झारखंड का आर्थिक सर्वे रिपोर्ट देखते हैं 2022-23। तो देखिए ये कुल जो अध्याय हैं 17 अध्याय हैं। अध्याय का मतलब समझें 17 भागों में बांटा गया है, मतलब आर्थिक सर्वेक्षण को, आर्थिक सर्वेक्षण के रिपोर्ट को, जैसे शिक्षा हो गया, स्वास्थ्य हो गया, पेयजल हो गया, उस कृषि हो गया, तो इस तरह से उद्योग हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, ये सब जो है इस तरह से बांटा गया 17 अध्याय में। तो आपको 17 अध्याय नहीं पढ़ना है, पता चलेगा कि आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट पढ़ेंगे तो पूरा एक पुस्तक मिलेगा मोटा सा। आप कितना पढ़ेंगे, आपको तो एग्ज़ाम पास होना है, तो एग्ज़ाम पास होने के लिए जितना डाटा ज़रूरी है उसको हम विस्तार से यहाँ पे चलेंगे, तो थोड़ा समझते चलिएगा और साथ देते चलिएगा। देखिए सबसे पहले 2022-23 ईस्वी में आर्थिक सर्वेक्षण जो हुआ है उसके आधार पर देखेंगे तो 2023-24 में झारखंड की जो अर्थव्यवस्था में आर्थिक समृद्धि दर जो रहेगा वो 7.4% रहेगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा यहाँ पे कि जो सर्वेक्षण अभी किया गया है 2022-23 में, इस सर्वेक्षण के आधार पर देखें तो 2023-24 में 7.4% आर्थिक समृद्धि दर रहने का अनुमान लगाया गया है। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछाएगा, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। और राज्य का जो GSDP है, GSDP मतलब ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये देश के सकल घरेलू उत्पाद का 1.6% है। मतलब कि झारखंड का जो GDP है, GSDP है, इसका झारखंड का GDP भी बोल सकते हैं, और अगर बोलेंगे तो GSDP इसी को कहते हैं, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है। तो ये देखेंगे तो भारत का GDP का 1.6% है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अगर देखा जाए कि घरेलू उत्पाद जो देश का है उसमें झारखंड का हिस्सेदारी कितना है, तो 1.6% है। एकदम रट लीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब यहाँ पे बात आता है कि जैसे अगर इतना परसेंट हिस्सेदारी है तो यहाँ के व्यक्तियों का आय कितना है। अगर देखें तो स्थिर मूल्य पर प्रति व्यक्ति आय जो है वो 58,819 रुपया है। 58,819 रुपया स्थिर मूल्य पर है, और यही वाला याद करना है, स्थिर मूल्य वाला। और एक चालू मूल्य पर देखेंगे प्रति व्यक्ति आय जो है वो 86,060 रुपया है। तो 86,060 रुपया नहीं याद करना है, 58,819 रुपया याद रखना है स्थिर मूल्य वाला।
क्योंकि यही सबसे ज़्यादा यहाँ पे पूछा जा सकता है। चालू वाला नहीं पूछा जाता है क्योंकि चालू वाला परिवर्तन होते रहता है। अगर आर्थिक सर्वेक्षण देखें 2022-23 के अनुसार 2021-22 में जो अनुमान रहा है सेक्टर में, जैसे प्राथमिक सेक्टर, दूसरा सेक्टर, तीसरा सेक्टर में क्या वृद्धि दर अनुमानित रहा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे अभी जो आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 आया है वहाँ बताया गया है कि 2021-22 में स्थिति रहा है प्राथमिक क्षेत्र में जो वृद्धि हुआ है वो 8.8% हुआ है, 8.8%, और ये सर्वाधिक वृद्धि यहाँ पे बताया जाता है। और दूसरा सेक्टर, जैसे प्राथमिक सेक्टर में क्या क्या आता है तो कृषि, पशुपालन, वानिकी, ठीक है, मत्स्यन, ये सब इसमें आता है प्राथमिक क्षेत्र में। दूसरा क्षेत्र में वृद्धि दर 7% रहा है और इसमें क्या आता है, निर्माण और विनिर्माण क्षेत्र इसमें आता है। इसके बाद तीसरा क्षेत्र अगर देखेंगे तो तीसरा क्षेत्र में जो समृद्धि दर रहा है, मतलब वृद्धि दर रहा है, वो 7.5% रहा है। इसमें परिवहन क्षेत्र आता है, सेवा क्षेत्र आता है, भंडारण इसमें आता है। तो यहाँ पे ये तीनों क्षेत्र को थोड़ा ध्यान में रखेंगे कि सबसे ज़्यादा वृद्धि प्राथमिक क्षेत्र में हुआ है 8.8%, दूसरा क्षेत्र में 7% और तीसरा क्षेत्र में मतलब 7.5%। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा। और सर्वाधिक जो वृद्धि दर्ज की गई है तो कृषि, वानिकी और मत्स्यन में 14%, कृषि, वानिकी और मत्स्यन में 14% वृद्धि दर्ज की गई है। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और अगर व्यापार और मरम्मत और सेवा में देखेंगे तो 12.3% वृद्धि दर्ज की गई है और खनन उत्खनन में 0.6% वृद्धि दर्ज की गई है। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है, तो थोड़ा इसको ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पर एक बात देख लेते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण होगा। जब झारखंड का स्थापना हुआ था तो उसके बाद पहला जो आर्थिक सर्वे हुआ था 2001-2 ईस्वी में, तो उसके बाद 2021-22 ईस्वी तक अगर देखा जाए तो 22 साल हो गया। 22 साल में अगर बजट में देखेंगे झारखंड का तो 13 गुना वृद्धि हुआ है। लेकिन एक दुख की बात है कि झारखंड के प्रत्येक व्यक्ति पर 25,000 रुपया का कर्ज भी है, 25,000 रुपया का कर्ज है। अगर हमारे ऊपर मुंडी पर देखेंगे तो 25,000 रुपया का कर्ज है, लेकिन बजट अगर देखा जाए तो इस 22 वर्षों में लगभग 13 गुना बढ़ा है। तो इसको थोड़ा सा अच्छे से सोचने की ज़रूरत है। अगर आप देखेंगे आगे रोजगार, रोजगार से कुछ महत्वपूर्ण बात देख लेते हैं। जैसे रोजगार का अगर बात यहाँ पर हम करें तो मनरेगा जो है, मनरेगा के तहत 44.62 लाख जॉब कार्डधारी यहाँ पे है, ठीक है। कितना परसेंट है यहाँ पे, परसेंट नहीं मतलब कि कितना लाख है, तो 44.62 लाख जॉब कार्डधारी हैं झारखंड में, मतलब मनरेगा के तहत, मनरेगा नहीं मनरेगा के तहत, ठीक है।
इसमें महिला जो है वो 45% और पुरुष 55% है। इसके बाद सर्वाधिक सक्रिय श्रमिक जो है वो कहाँ पे है, तो गिरिडीह, गढ़वा और पलामू में सबसे ज़्यादा सक्रिय हैं। ये तीनों जगह में देखें तो 23.2% अकेले यहाँ पे देखने को मिलेगा मरेगा के तहत जॉब कार्डधारी, ठीक है। और अगर यहाँ पे एक अच्छा सुने होंगे, बार बार मुख्यमंत्री साहब बोलते थे कि बत्तख पालो, आप अगर देखेंगे तो वो बोलते थे कि मुर्गा पालो, मुर्गी पालो, गाय पालो, सुअर पालो, ये सब जो बोलते थे, तो इसका इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिला। आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट में बताया गया कि 1.61 हज़ार, लगभग 1600 कुछ लोग, 1600 प्लस लोग मतलब इससे जुड़े हैं। मतलब कि बत्तख पालो और मुर्गी पालो, मुर्गा पालो, इससे मतलब लगभग 1.61 हज़ार बोल रहे हैं, मतलब कि इसका मतलब है कि 1600 प्लस लोग इससे जुड़े हैं। तो ये इतना लोग मुख्यमंत्री की बात सुने और इसमें आगे आए हैं। आर्थिक सर्वेक्षण में इसको लिखा गया है 2022-23 में, तो इसको थोड़ा ध्यान में रखिएगा। उसके बाद स्वयं सहायता समूह जो है, स्वयं सहायता समूह वाला ये सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा। स्वयं सहायता जो समूह है झारखंड में, उसके द्वारा जो निर्मित उत्पाद है उसके लिए विक्रय हेतु एक ब्रांड बनाया गया है, उसका नाम दिया गया है प्लास ब्रांड। तो प्लास ब्रांड की स्थापना किया गया है, मतलब विश्व में झारखंड का कोई भी उत्पाद कहीं बिकेगा तो प्लास ब्रांड के नाम से बिकेगा। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, आर्थिक सर्वेक्षण में इसकी भी चर्चा की गई है और बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। आगे देख लेते हैं कुछ योजना। देखिए योजना जो है ना वो बहुत अच्छा है, जहाँ पर चर्चा आर्थिक सर्वेक्षण में की गई है और बहुत महत्वपूर्ण जो रहेगा, जो पूछेगा क्वेश्चन हम उसी को यहाँ बताने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले बिरसा हरित ग्राम योजना। बिरसा हरित ग्राम योजना जो है उसमें वृक्ष लगाने और का कार्यक्रम है। इसमें मतलब आप देख रहे हैं योजना का नाम ही है बिरसा हरित ग्राम योजना, तो ये नाम ही ऐसा लग रहा है कि हरा भरा करने की बात कर रही है। तो यहाँ पे बात है कि वृक्ष लगाने और वृक्षारोपण कार्यक्रम से संबंधित है। 2 लाख एकड़ जो भूमि है, परती भूमि, उस पर वृक्ष लगाने की बात कही गई है। 17% लगभग परती भूमि है, तो उसमें यहाँ पे लगाने का बात कहा गया है कि 2 लाख एकड़ भूमि पर वृक्ष लगाया जाएगा जो परती है, जो खाली है, ठीक है। उसके बाद एक योजना है बहुत इंपॉर्टेंट आगे, नीलांबर पीताम्बर योजना। नीलांबर पीताम्बर योजना नाम से तो नहीं पता चलता है, लेकिन इसमें है जल समृद्धि योजना है ये, मतलब कृषि जल संग्रह से संबंधित है, मतलब कि जल समृद्धि योजना है ये और कृषि जल संग्रह से संबंधित योजना है नीलांबर पीताम्बर योजना।
जिससे कि कृषि क्षेत्र में जो जल का कमी है उसको किस तरह से दूर किया जाए, इस पर यहाँ पे बात की गई है। तो ये योजना का भी चर्चा यहाँ पे थोड़ा किया गया है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। इसके बाद है वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना। ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट योजना है। इसके तहत 5000 खेल के फील्ड को, मतलब खेल के मैदान को विकसित किया जाएगा। वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना के तहत 5000 खेल के मैदानों को पूरी तरीक़ा से विकास किया जाएगा। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछेगा और इसको हम बहुत अच्छा इसलिए बता रहे हैं क्योंकि खेल से संबंधित क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। इसके बाद है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। देखिए, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत झारखंड राज्य का जो सड़क है उसमें स्वीकृति मिली थी कि 33,053 किलोमीटर सड़क बनेगा, लेकिन पूरा हो पाया कितना, तो 27,663 किलोमीटर जो है सड़क पूरा हो गया है। 27,663 किलोमीटर जो है सड़क बन करके तैयार हो गया। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो थोड़ा ध्यान में रखेंगे। और ग्रामीण क्षेत्रों में देखेंगे तो सड़कों में सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है तो कौन किया है, तो ये गुमला जो है सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है। और उसके बाद गिरिडीह भी अच्छा प्रदर्शन किया है। पूरी तरीका से सबसे खराब किया है या तो अंतिम स्थान रखा है तो कौन है, तो ये धनबाद। वैसे ग्रामीण क्षेत्र धनबाद में है भी कहाँ, सबसे ज़्यादा शहरी क्षेत्र कहाँ पे है, धनबाद में है। और सबसे ज़्यादा ग्रामीण क्षेत्र कहाँ पे है, तो गोड्डा में है, ठीक है। तो ये सबसे खराब प्रदर्शन किया है धनबाद, सड़क, ग्रामीण सड़क को सर्वश्रेष्ठ बनाने में सबसे खराब प्रदर्शन इसका रहा है। और सबसे अधिक अच्छा प्रदर्शन गुमला का रहा है, मतलब गुमला सड़क अच्छा से बनाया होगा, वो अपना काम को ज़्यादा से ज़्यादा पूरा किया होगा, अच्छे से पूरा किया होगा। धनबाद नहीं कर पाया तो धनबाद अंतिम में रख दिया लोग। इसके बाद है प्रधानमंत्री आवास योजना। देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत गरीब लोगों को घर मिलता है रहने के लिए। तो ऐसा सरकार का प्लान होता है कि हम 2024 तक सबको घर दे देंगे। तो भाई घर दे देंगे तो हमको आप रिपोर्ट में बताइए कि अभी तक कितना लोगों को दिए। तो ये आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया कि 2022 तक जो है लक्षित जितना भी रखा गया था उसमें 87% जो है निर्माण कार्य पूरा करवा दिया गया है। मतलब जो मकान है 87% लोगों को दे दिया गया झारखंड में। ये आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 में बताया गया है कि 2022 तक जो लक्षित मकान है उसमें 87% दे दिया गया, पूरा करवा दिया गया है। तो ये बहुत अच्छा बात बोल सकते हैं, 13% और पूरा करेगा तो ये 100% पा लेगा। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर है जोहार परियोजना।
देखिए जोहार परियोजना जो है वो विश्व बैंक के सहायता से ये प्रारंभ किया गया है और ग्रामीण जो क्षेत्र है उसमें वहाँ पे रहने वाले लोगों को आय में दुगना करना इसका उद्देश्य है। मतलब ग्रामीण क्षेत्र के लोगों का आय दुगना करने का ये लक्ष्य है। विश्व बैंक के सहायता से चालू हुआ है और ये झारखंड के 17 जिला और 68 प्रखंड में ये चलाया जा रहा है या संचालित किया जा रहा है। 68 प्रखंड, 68 प्रखंड में ये चालू किया गया है, संचालित हो रहा है और 17 जिला में ये चल रहा है। तो बहुत अच्छा यहाँ पे कहा जा सकता है कि अच्छा इनिशिएटिव है, अच्छा सोच है। अगर ये पूरा होता है तो बहुत लोगों का आय जो है वो डबल हो जाएगा। अब कितना होगा वो आप लोग देखिए और आकलन कीजिए, सर्वे का पूरा तरीका से मज़े लीजिए, ठीक है। और ये सब जो है ना एक्चुअली में डाटा है, ठीक है। आप डाटा है तो एक दो बार देखिएगा तभी समझ में आएगा और बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है, समझे। और ये डाटा एक बार में दिमाग में नहीं जाएगा, मतलब सवेरे एक दो बार तीन बार देखेंगे तब आपका दिमाग में ये सेट हो जाएगा। और ऑप्शन देखकर भी अगर मार सकते हैं, अगर दो तीन बार देखें तो आपको समझ आ जाएगा कि यही वाला ऑप्शन है। अब देखेंगे आगे तो कृषि और गैर कृषि दोनों क्षेत्र में आय में वृद्धि करने का ये इसमें बात कही गई है। मतलब जोहार परियोजना जो है ना वो विश्व बैंक की सहायता से चालू हुआ है। ग्रामीण क्षेत्र में दुगना करना है आय, और ग्रामीण क्षेत्र वाला जो लोग है ना, चाहे वो कृषि क्षेत्र में हो चाहे गैर कृषि क्षेत्र में हो, दोनों क्षेत्र वाले लोगों को उठाने की बात यहाँ पे कही गई है। तो एक अच्छा इनिशिएटिव यहाँ पे बोला जा सकता है। इसके बाद देखेंगे पोषण अभियान। देखिए पोषण अभियान बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये 8 मार्च 2018 ईस्वी को सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा इसको चालू किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या है कि जो बच्चा और गर्भवती माता होती हैं उसको कुपोषण से बचाना। इसके लिए सरकार बहुत सारा मतलब स्कीम देती है, बहुत सारा योजना का लाभ देती है प्रसूति महिलाओं को और उसके बाद बच्चों को। इसमें देखेंगे तो आंगनबाड़ी के सहायता से ये सबको लाभ मिलता है पूरी तरीक़ा से। तो इसमें कहा गया है कि सबसे अच्छा जो प्रदर्शन झारखंड में किया है वो जिला है आपका गुमला। गुमला जो है इसमें सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है। उसके बाद देवघर, उसके बाद दुमका सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले यहाँ पे क्या है तो ये जिले हैं। मतलब किसमें, पोषण अभियान में। पोषण अभियान में सबसे अच्छा प्रदर्शन गुमला किया है, देवघर दूसरा नंबर पर और तीसरा नंबर पर दुमका है। इसका उद्देश्य बच्चा और गर्भवती महिला को पोषण देना और कुपोषण से बचाना है। बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, बहुत अच्छा सोच है। अगर ये अच्छे तरीक़ा से लागू हो तो कई गरीबों का जान इससे बचाया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे माता हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कुपोषण के शिकार हो जाते हैं और वो शारीरिक रूप से बहुत कमज़ोर हो जाते हैं, तो उसको बचाया जा सकता है। नेक्स्ट है यहाँ पे आबादी और स्वच्छता से संबंधित कुछ बात यहाँ पर देख लेते हैं। जैसे आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार सर्वाधिक जो मलिन बस्तियाँ अगर झारखंड में देखेंगे तो रांची में है। सर्वाधिक मलिन बस्तियाँ रांची में है, मतलब कि मेन शहर के चारों तरफ में झुग्गी झोपड़ी जो होता है उसी को मलिन बस्ती कहते हैं। जैसे महाराष्ट्र साइड में जाएंगे तो मेन शहर के बाद जो वहाँ पे काम करने वाले लोग होते हैं वो शहर से दूर हट करके और अपना झुग्गी झोपड़ी बना के रख के रहते हैं, तो उसी को कहते हैं मलिन बस्ती। तो झारखंड में सर्वाधिक जो है मलिन बस्ती जो देखने को मिलेगा कहाँ पे, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र रांची में देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पे बिजली की उपलब्धता अगर देखेंगे तो यहाँ पर कितना है, तो लगभग 94.3% आबादी को बिजली यहाँ पे मिलता है। देखिए 6% लोग अभी भी बिजली से दूर है। सरकार इसका भी प्रयास करेगी तो इसको भी पूरा कर देगी और कुछ दिन में 100% प्राप्त कर लेगी। ठीक है, अगर देखिए हम लोग तो यही सोच सकते हैं। उसके बाद अगर शुद्ध पेयजल की उपलब्धता कितनी आबादी को है, तो शुद्ध पेयजल की उपलब्धता जो देखेंगे तो झारखंड में 75.9% लोगों के पास शुद्ध पेयजल की उपलब्धता है। अभी भी बहुत सारे लोगों को शुद्ध पेयजल नहीं मिल पाता है। वहाँ तक सरकार का सोच है कि हर घर से नल 2024 तक पूरा कर दे और ये पूरा हो जाएगा 2024 तक, क्योंकि 75-76% हो गया है तो आगे तो पूरा हो ही जाना चाहिए। उसके बाद स्वच्छता सुविधा के आधार पर देखा जाए तो ये उपलब्धता कितने लोगों को मिल पाता है, स्वच्छता सुविधा की उपलब्धता देखा जाए तो कितना प्रतिशत आबादी को मिलता है, तो 56.7% आबादी को ये मिलता है। अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है। और स्वच्छ ईंधन अगर देखा जाए तो कितना परसेंट लोग या कितना परसेंट आबादी यहाँ पर उपयोग करती है, तो मात्र मतलब 31.9% जो लोग हैं वो आपका गैस सिलेंडर का उपयोग करते हैं। और बाकी अगर देखा जाए तो सब कोयला, लकड़ी और ये सब पर खाना बनाते हैं। स्टोव पर तो अब नहीं बनता है क्योंकि तेल बड़ी महंगा है, ठीक है, तो कोई उस पर बना नहीं सकता है। लेकिन पत्थर कोयला जो है यहाँ पे बहुत मिलता है, पत्थर कोयला मतलब कोयला, ठीक है, यहाँ पर बहुत अधिक मिलता है। लेकिन गैस सिलेंडर जो है ना उसका उपयोग जो है 31.9% लोग करते हैं। तो याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ से। अगर शहर में देखेंगे तो पाइपलाइन द्वारा पेयजल उपलब्धता कितना है, तो शहर में पेयजल का उपलब्धता जो है पाइपलाइन के द्वारा 21.2% है। इसको सरकार धीरे धीरे बढ़ाएगी और पूरा करेगी। और बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाएगा कि शहरी क्षेत्र में जो शौचालय के लिए कितने प्रतिशत लोग बाहर जाते हैं, तो बाहर जाते हैं 9%, लेकिन 91% जो परिवार है शौचालय का उपयोग यहाँ पे कितना परसेंट शहरी क्षेत्र में करते हैं, तो 91% शहरी क्षेत्र में शौचालय मतलब जाते हैं, बाकी सब खुला में जाता है। ठीक है, सब <laughs> खुला में जाता है शौचालय, तो ज़्यादा नहीं है, 9% लोग खुला में जाता है, बाकी 91% शहरी क्षेत्र में शौचालय में ही जाता है। ठीक है, आगे देखेंगे स्वच्छ भारत मिशन जो शहरी है उसमें झारखंड का देश में स्थान कितना मिला है, तो स्वच्छ भारत मिशन शहरी क्षेत्र में देश में इसको दूसरा स्थान मिला है झारखंड को। ये बहुत अच्छी बात है, दूसरा स्थान मिला है। आप लोग बताइएगा कि पहले स्थान पर कौन है। और यहाँ पे एक अच्छा बात आपको बता देते हैं कि ODF++ जो सिटी घोषित हुआ है वो शहर है जमशेदपुर, मेदिनीनगर और साहेबगंज। जमशेदपुर, मेदिनीनगर और साहेबगंज, ये जो है ODF open defecation free, ये प्लस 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 मतलब पूरी तरीका से लगभग 90 और 100% लोग यहाँ पे अब खुला में शौच में नहीं जाता है। गांव साइड में जाएंगे ना तो ODF के बारे में बताएंगे तो ओपन डेसिफिकेशन फ्री मतलब वो सब समझता है कि ओपन में बाथरूम करो, जहाँ मन करे वहाँ बाथरूम करो, ऐसा लोग मतलब सोचता है। गांव में पूछते हैं कि ओपन डेसिफिकेशन फ्री हो गया ये, तो लोग बोलता है कि ओपन डेसिफिकेशन मतलब कि नदी उदी में ओपन जगह में जाकर बाथरूम करो। हमके ऐसा नहीं होता है, इसका मतलब होता है खुले में शौच से मुक्त, ये होता है। तो वो बोलता है लोग कि ओ ऐसा बात है, हमको नहीं पता था। तो ये है जमशेदपुर, मेदिनीनगर और साहेबगंज जो है ओपन डेसिफिकेशन फ्री ODF हो चुका है, प्लस प्लस सिटी घोषित हुआ है। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा कि open defecation free plus plus city कौन है, जमशेदपुर, मेदिनीनगर और साहेबगंज। आगे आ जाते हैं, बहुत बढ़िया यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, सबसे स्वच्छ शहर जो है झारखंड में कौन है, तो जमशेदपुर। जमशेदपुर सबसे स्वच्छ शहर है जिसको 3 स्टार रेटिंग मिला है, जिसको 3 स्टार रेटिंग मिला है। ये बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद अगर आगे देखेंगे, स्मार्ट सिटीज लीडरशिप जो अवार्ड है, स्मार्ट सिटीज लीडरशिप अवार्ड में अगर देश में देखा जाए तो रांची शहर को अहमदाबाद और वाराणसी के साथ मिला है स्थान। मतलब स्मार्ट सिटी लीडरशिप अवार्ड अगर देखा जाए तो रांची को अहमदाबाद और वाराणसी के साथ प्राप्त हुआ है। कौन सा अवार्ड? तो स्मार्ट सिटी लीडरशिप अवार्ड। ठीक है, तो ये अच्छा क्वेश्चन बोला जा सकता है।
सर्वाधिक अटल क्लिनिक जो है, सर्वाधिक अटल क्लिनिक जो है वो कहाँ पे है? तो पूर्वी सिंहभूम में है सर्वाधिक अटल क्लिनिक। अगर आगे देखेंगे तो कुल जो आबादी है, झारखंड की कुल आबादी है, उसको पेयजल की उपलब्धता कितना परसेंट है? तो पेयजल जो है वो 86.6% यहाँ पे पेयजल की उपलब्धता है झारखंड में जितनी भी आबादी है उसका। मतलब अभी भी लगभग देखेंगे तो 13% जो है लोग के पास पेयजल की उपलब्धता पूरी तरीक़ा से नहीं है। तो वहाँ पे भी सरकार कोशिश करेगी, आर्थिक सर्वेक्षण में ये बताया गया है। अब अगर कुछ यहाँ पे जनजाति से संबंधित देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे देश में कुल जनजाति जो है उसका 8.3% जो है वो झारखंड में निवास करते हैं। जितना भी भारत में जनजाति है उसका 8.3% झारखंड में निवास करते हैं। और बहुत अच्छा यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, झारखंड में है जनजाति कितना? कुल 32 है, जिसमें संथाल सबसे बड़ा है और आदिम जनजाति 8 है इसमें, जिसमें सोरिया पहाड़िया सबसे बड़ी जनजाति है। अब यहाँ पे बात होता है कुछ इम्पॉर्टेंट, जैसे अगर देखा जाए तो सर्वाधिक अनुसूचित जो जनजाति है मतलब एसटी है वो किस जिला में प्रतिशत में निवास करती है? तो खूंटी में। खूंटी में 73.25% निवास करती है खूंटी में। उसके बाद सिमडेगा में निवास करती है प्रतिशत में। लेकिन संख्या में बोलेंगे तो संख्या में रांची में सर्वाधिक निवास करती हैं जनजाति। और इसी तरह से न्यूनतम अगर अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी का बात करें तो कोडरमा में प्रतिशत में भी और संख्या में भी कोडरमा में आपको देखने को मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। कोडरमा में 0.96% ही अनुसूचित जनजाति निवास करती हैं, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसी तरह से एससी का बात करें तो एससी का सर्वाधिक प्रतिशत जो है वो देखने को कहाँ मिलेगा? तो 27.65% जो है वो पलामू में है और न्यूनतम जो है पाकुड़ में देखने को मिलेगा एससी 3.16%। तो इसको भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाएगा। और अगर अच्छे से देखा जाए तो पूरा देश में अगर जनजातियों की आबादी के आधार पर देखेंगे तो जनजातियों की आबादी के आधार पर झारखंड का पूरा देश में स्थान कितना है? 12वां स्थान है। पूरा देश में 12वां स्थान है। यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अब इसके बाद हम कृषि उत्पादन और उत्पादकता को देख लेते हैं। यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए, राज्य का जो कुल क्षेत्रफल है उसमें 17% शुद्ध बोया गया क्षेत्र है। इसमें 17% देखेंगे तो परती भी है, मतलब 17% शुद्ध बोया गया क्षेत्र है और 17% परती भी है। परती मतलब खाली है, जो मतलब उसमें किसी तरह का खेती नहीं किया जाता है।
अगर सीमांत जोत देखेंगे तो यहाँ कितना परसेंट है, तो सीमांत जोत जो है वो 70% है। सीमांत जोत कितना परसेंट है, 70%। अब सीमांत जोत इकोनॉमिक्स में पूछ लेता है ये है क्या, तो देखिए सीमांत जोत का मतलब होता है कि 1 हेक्टेयर से जिसका कम भूमि होता है ना, जो किसान का, उसको कहते हैं सीमांत जोत। तो 1 हेक्टेयर से कम जो भूमि वाले किसानों को सीमांत जोत वाले किसान कहेंगे। मतलब इसकी संख्या 70% यहाँ पे है। हालांकि ये बहुत ज़्यादा इसलिए है क्योंकि 1 हेक्टेयर से ज़्यादा बहुत कम ही लोग का खेत या ज़मीन होता है, ठीक है। तो 70% सीमांत जोत है, ये आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट में बताया गया है। आगे देखेंगे फसल उत्पादन और उत्पादकता में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे देखिए अब यहाँ पे देखते हैं धान का उत्पादकता किलोग्राम हेक्टेयर में कितना है, तो 3042 किलोग्राम जो है वो प्रति हेक्टेयर उत्पादन होता है। और सर्वाधिक कहाँ होता है, तो सिंहभूम में होता है, सबसे अधिक सिंहभूम में होता है। 60% जो है वो धान का खेती, चावल का खेती यहाँ झारखंड में होता है। तो झारखंड का मुख्य फसल जो है वो धान ही है, इसको भी थोड़ा ध्यान में रखेंगे। इसके बाद दूसरा मुख्य फसल झारखंड का मक्का है। झारखंड का दूसरा मक्का है जो प्रति किलोग्राम जो है वो प्रति हेक्टेयर कितना होता है, तो यहाँ पे 22-25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर उत्पादन होता है। और पलामू में सबसे अधिक होता है मक्का, ठीक है। ये दूसरा प्रमुख फसल है झारखंड का। अगर तीसरा प्रमुख फसल देखेंगे तो गेहूं है, और गेहूं जो है 2282 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होता है और ये भी सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है, तो पलामू में ही होता है। और दलहन में देखेंगे तो दाल में 3853 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होता है और ये भी सबसे ज़्यादा पलामू में होता है। यहाँ पे पलामू में सबसे ज़्यादा दलहन होता है 3853 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। और तिलहन जो है, तिलहन 2271 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है और ये भी पलामू में सबसे ज़्यादा होता है। तो हम कुछ इंपॉर्टेंट बताए हैं जो बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये सब आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 का हम रिपोर्ट बता रहे हैं जो सरकार के द्वारा प्रकाशित किया गया है, जहां से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चाहे आप JPSC दे, JSSC दे, चाहे उत्पाद पुलिस दे, झारखंड का दरोगा दे, जिसका भी एग्जाम देंगे तो इकोनॉमिक्स पार्ट से अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आर्थिक सर्वेक्षण, उसके बाद बजट, इसी से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अच्छे से देख लीजिएगा, बहुत अच्छा यहाँ पे काम करेगा ये। इसके बाद है सर्वाधिक जो सब्जी उत्पादन होता है, तो सबसे ज़्यादा सब्जी यहाँ पे झारखंड में होता है क्या, तो आलू, और वो भी कहाँ होता है, हजारीबाग में। सबसे ज़्यादा सब्जी जो होता है उत्पादन आलू होता है और वो हजारीबाग में होता है। 6.99 लाख टन, 6.99 लाख टन यहाँ पे उत्पादन होता है। उसके बाद मटर और बंदा गोभी का यहाँ पे होता है।
बहुत इंपॉर्टेंट पूछेगा। और अभी सब्जी उत्पादन के क्षेत्र में चतरा को 1 डिस्ट्रिक्ट 1 प्रोडक्ट दिया गया है सब्जी उत्पादन में। सर्वाधिक उत्पादन जो फल का होता है वो आम का होता है और उसके बाद कटहल का होता है, इसको भी याद रखेंगे। प्रति व्यक्ति दूध का उत्पादकता जो यहाँ पे है कितना है, तो 182 ग्राम प्रतिदिन है, 182 ग्राम प्रतिदिन है। वैसे देखेंगे तो पूरा भारत में सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन राजस्थान में होता है। पहले सबसे ज़्यादा होता था उत्तर प्रदेश में, लेकिन अब राजस्थान में होता है। और पूरा विश्व में सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन भारत ही करता है, लेकिन अभी वर्तमान में भारत में देखेंगे तो सबसे ज़्यादा राजस्थान दूध का उत्पादन करता है। हमारे यहाँ 182 ग्राम प्रतिदिन मतलब लोगों को दूध मिलता है प्रति व्यक्ति, लेकिन बहुत लोग को तो इतना भी नहीं मिलता है, हमको तो इतना भी नहीं मिलता है, ठीक है। मछली उत्पादन में देखेंगे तो मछली उत्पादन में अगर 2021-22 में देखेंगे तो कितना हुआ है, तो 2.5 लाख टन जो है मछली का उत्पादन हुआ है। 2021-22 में 2.5 लाख जो है वो उत्पादन हुआ है टन में मछली। तो इसको ध्यान में रखिएगा क्योंकि यहाँ से भी अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब आगे देखते हैं बाजार और सूचकांक से संबंधित कुछ बात यहाँ पे कर लेते हैं। तो देखिए बाजार में अगर देखा जाए तो झारखंड में कुल जो है वो 19 थोक बाजार हैं, जिसमें से ई नाम के अंतर्गत जो है 19 को रखा गया है। 19 जो है थोक बाजार है, ई नाम में इसको पंजीकृत किया गया है। उसमें ई नाम के तहत जो है सबसे सक्रिय बाजार है हजारीबाग बाजार। हजारीबाग बाजार सबसे सक्रिय बाजार है ई नाम के तहत जो पंजीयन किया गया है उसमें 19 थोक बाजारों में से हजारीबाग सबसे सक्रिय बाजार है। ई नाम में 19 को रजिस्ट्रेशन किया गया है, मतलब पंजीयन किया गया है। अब पीडीएस की दुकानें जो जन वितरण की जो दुकानें होती हैं वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, तो जहाँ सबसे ज़्यादा जनसंख्या होगा, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ का है, रांची का है। तो रांची में देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा पीडीएस की दुकानें हैं, जो जन वितरण की दुकानें होती हैं वो सबसे ज़्यादा रांची में है। अगर न्यूनतम बात करेंगे जन वितरण की दुकानें कहाँ हैं, तो ये लोहरदगा में न्यूनतम जन वितरण की दुकानें हैं, क्योंकि सबसे कम जनसंख्या यहीं की है। अगर देखा जाए तो 24,000 पीडीएस की दुकानें हैं, जन वितरण की 24,000 दुकानें हैं। उसमें से व्यक्तिगत रूप से अगर संचालित होता है वो 89% और स्वयं सहायता समूहों के द्वारा किया जाता है 11% संचालित। तो ये क्वेश्चन नहीं भी पूछेगा लेकिन थोड़ा याद रखिएगा, वैसे ही बता दिए, ठीक है। आगे देखते हैं मातृ मृत्यु दर जो है झारखंड में किस तरह की स्थिति बनाता है, तो देखिए मातृ मृत्यु दर जो है उसमें देखा जाए तो प्रति लाख अगर देखा जाए 1 लाख पर 56 महिलाओं का मौत हो जाता है। मातृ मृत्यु दर जो है वो 56 प्रति लाख है, मतलब 1 लाख महिलाओं में से 56 महिलाएं बच्चे जन्म देने के समय मर जाती है या मृत्यु हो जाता है। हालांकि जो ये रेशियो है वो देश से का जो रेशियो है उससे थोड़ा ठीक है, क्योंकि देश में 1 लाख महिला जो होती हैं उसमें से 97 महिलाओं का इस तरह से निधन होता है, लेकिन मेरे यहाँ 56 का ही होता है। तो हमारा थोड़ा सा स्थिति देश की स्थिति से ठीक है। अगर देखा जाए तो सब सर्वाधिक प्रसव जो होता है वो कहाँ पर होता है, तो रामगढ़ में सबसे ज़्यादा प्रसव होता है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब इसके बाद निवेश या इन्वेस्टमेंट को देख लेते हैं, बहुत अच्छा यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए विदेशी प्रत्यक्ष निवेश जो है हमारे यहाँ कितना है झारखंड में, तो ये आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 के आधार पर 48 करोड़ है, 48 करोड़ है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और तसर रेशम जो है उसका उत्पादन अगर देखा जाए हमारे यहाँ तो कितना होता है, झारखंड जो पूरा देश का उत्पादन करता है 76.4%। ये पूरा देश की जितना भी है मतलब यहाँ पे तसर उत्पादन होता है उसका 76.4% झारखंड उत्पादन करता है। इसके बाद देखा जाए तो राज्य में MSME जो उद्योग है उसमें सूक्ष्म उद्योग हैं उसका योगदान कितना परसेंट है, तो 95% है। 95% सूक्ष्म उद्योगों का योगदान है किसमें, MSME में, माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज में इसका योगदान देखा जाता है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा, थोड़ा इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं ऊर्जा। ऊर्जा बहुत इंपॉर्टेंट रखेगा, ऊर्जा से संबंधित अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे सर्वाधिक ऊर्जा का उत्पादन जो है वो घरेलू क्षेत्र के लिए होता है। यहाँ पे सर्वाधिक ऊर्जा का उपयोग जो है झारखंड में घरेलू क्षेत्र के लिए होता है, जिसमें 64% ऊर्जा घरेलू क्षेत्र में खर्च किया जाता है। सोच सकते हैं आपको अगर मारने को मिलेगा तो आप मारेंगे उद्योग क्षेत्र में किया जाता है, लेकिन भाई साहब उद्योग क्षेत्र में ना 23% ऊर्जा का खर्च किया जाता है हमारे यहाँ। सबसे ज़्यादा कितना है तो 64% ऊर्जा का खपत घरेलू क्षेत्र में, अगर उद्योग क्षेत्र में तो 23% ऊर्जा का खपत किया जाता है। उसके बाद अगर देखा जाए तो वानिकी क्षेत्र में 10% ऊर्जा का खपत किया जाता है, ऊर्जा का खर्च किया जाता है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। अब यहाँ पे देखिए राज्य सरकार के पास जो ताप से विद्युत उत्पादन होता है, कोयला से जो विद्युत उत्पादन होता है, उसमें राज्य सरकार के पास कितना स्वामित्व है, तो वो 420 मेगावाट है।
420 मेगावाट ताप विद्युत जो है उत्पादन करती है और ये राज्य का स्वामित्व है। इसके बाद अगर नवीकरणीय स्रोत बोलेंगे, मतलब बार बार जिसको हम यूज करने वाला बना सकते हैं, जो कभी ख़त्म नहीं होने वाला है, जैसे सोलर एनर्जी हो गया, उसके बाद हाइडल पावर प्रोजेक्ट हो गया, तो इस तरह का ऊर्जा अगर हम बनाएंगे तो इस तरह का ऊर्जा जो है वो राज्य सरकार के पास कितना स्वामित्व है, मात्र 40 मेगावाट। 40 मेगावाट जो विद्युत बनाती है राज्य सरकार वो नवीकरणीय है, और 420 जो है मेगावाट बनाती है वो कोयला से बनाती है, ताप से बनाती है, जिसमें राज्य सरकार का स्वामित्व है। इस प्रकार से अगर देखा जाए तो कुल राज्य सरकार का स्वामित्व बिजली उत्पादन क्षमता में 554 मेगावाट है। 554 मेगावाट राज्य सरकार उत्पादन करती है बिजली। इसके बाद देखेंगे निजी स्वामित्व के पास कितना है, तो निजी स्वामित्व के पास 663 मेगावाट है विद्युत क्षमता। इसके बाद केंद्र सरकार के पास कितना है, तो केंद्र सरकार के पास विद्युत क्षमता 1507 मेगावाट है, 1507 मेगावाट है। इस तरह से कुल राज्य का विद्युत जो उत्पादन क्षमता है वो 2734 मेगावाट है, 2734 मेगावाट है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, बहुत अच्छा यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। थोड़ा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा अगर अच्छा लगे तो। देखिए शिक्षा और साक्षरता की स्थिति देखते हैं, तो शिक्षा और साक्षरता में देखेंगे तो झारखंड राज्य का जो साक्षरता दर है वो 73.1% है, जो राष्ट्रीय साक्षरता दर 79.2% से थोड़ा कम है। वो अब देखिए कितना अचीवमेंट होता है, वो प्रयास करेगी। ये आर्थिक सर्वेक्षण में बोला गया, तो ये डाटा को थोड़ा दिमाग में रखना है, जिसमें शहरी क्षेत्र में मतलब कितना परसेंट लोग साक्षर है, तो 85.4% लोग साक्षर है, और ग्रामीण क्षेत्र में 69.9% लोग साक्षर है। तो ये जितना भी हम बात बताएं वो एक बार आपके दिमाग में नहीं जाएगा, क्योंकि ये डाटा बेस्ड क्वेश्चन है, तो इसको बार बार थोड़ा सा एक दो बार देखना पड़ेगा, अच्छे से देख लीजिएगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा। इससे बाहर कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है आर्थिक सर्वेक्षण से। अगर इसके बाद देखिएगा आगे जो है हम बजट से संबंधित वीडियो लाएंगे, लेकिन अगर आप लोग का प्यार और सपोर्ट मिलेगा तो, क्योंकि देखिए ये बजट हम इसी के साथ करवाएंगे, क्योंकि बजट बहुत ज़रूरत होता है। आर्थिक सर्वेक्षण के बाद तुरंत बजट आना चाहिए, और बजट हम इसके बाद ले आएंगे और वहाँ से भी बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछेगा। और ये दोनों करके जाइएगा तो कम से कम 4-5 क्वेश्चन तो आपको यहाँ से रखा हुआ है जो यहीं से पूछेगा, ठीक है। तो अगर अच्छा लगा हो तो थोड़ा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो रेड वाला बटन प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और थोड़ा अपने ज़रूरतमंद दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा, और अच्छा लगे तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।